दोस्तों नमस्कार, मैं आपका अपना श्रवण CLC SIKar से आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूं CLC DEFENCE ACADEMY के प्लेटफॉर्म पे। आप सब जानते हैं सेशन 2022 से आपके अपने CLC ने डिफेंस का एक सेपरेट विंग लॉन्च किया है NDA के लिए, NAVY के लिए, AIR FORCE के लिए। अभी 10 अप्रैल 2022 को NDA का इस सेशन का फर्स्ट पेपर हुआ। फर्स्ट पेपर का मतलब है NDA साल में दो बार होता है, एक बार अप्रैल में होता है और एक बार सितंबर में होता है। तो अभी 10 अप्रैल को NDA का पेपर हुआ, दो पेपर आते हैं। फर्स्ट पेपर में आप सब जानते हैं 120 क्वेश्चन मैथ से आते हैं, जिनका लेवल बोर्ड से ऊपर होता है और JEE मेंस थोड़ा सा नीचे होता है। एक पेपर में 150 क्वेश्चन आते हैं, जहाँ 50 क्वेश्चन इंग्लिश के होते हैं और बाकी जो 100 हैं उनमें physics, chemistry, general science, political, history, GK, current affairs, ये सारे मिलके 300 नंबर का फर्स्ट पेपर, 600 का सेकंड पेपर, 900 नंबर का NDA का कुल एग्जाम होता है। 10 को एग्जाम हुआ। आज आपके अपने CLC, CLC SIKAR YouTube channel पे इस पूरे पेपर का वीडियो सॉल्यूशन आपको देने जा रही है। तो मैं उम्मीद रखता हूं, विश्वास करता हूं कि आप इस पूरे वीडियो को देखने के बाद आपको ये विश्वास हो जाएगा कि CLC DEFENCE में उतना अच्छा काम शुरू कर चुकी है जितना काम CLC JEE और NEET के लिए कर रही है। तो दोस्तों आज मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूं 11 अप्रैल 2022 को। आपके अपने CLC 5 मई 2022 से NAVY, AIR FORCE, NDA अगले सेशन के बैच स्टार्ट करने जा रही है। यानी टेंथ के बाद इलेवन ट्वेल्थ आप हमारे साथ ज्वाइन कर सकते हैं और ट्वेल्थ के बाद आप टारगेट का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। मैं बहुत क्लियर कर देता हूं, बिल्कुल उसी थीम पे हम लोग काम करेंगे जो हमारी JEE और NEET की थीम है, वैसी थीम हमारी NDA, NAVY, AIR FORCE के लिए रहेगी। पूरी सेपरेट टीम है, सेपरेट सिस्टम है। जैसा आप जानते हैं SIKAR में हर्ष रोड पे एक 18 बीघा में एक बहुत अच्छा कैंपस DEFENCE ACADEMY के नाम पे ही हम डेवलप कर रहे हैं। बच्चों के हॉस्टल की व्यवस्था, बच्चों के स्पोर्ट्स की व्यवस्था, बच्चों की, अ, फिजिकल एक्टिविटी की व्यवस्था, फिजिकल ट्रेनर। कहने का एक ही बात है, जिस विश्वास से आप CLC पे NEET और JEE के लिए आते हैं, उतने ही विश्वास के साथ आप CLC DEFENCE ACADEMY में जुड़ सकते हैं। यह श्रवण का आपसे कमिटमेंट है। नमस्कार दोस्तों, तो आप पेपर देखें और एंजॉय करें। Thank you. जय CLC।
Hello dear students, how are you? Myself Nishant Agarwal, Team English CLC DEFENCE ACADEMY आपका welcome करता हूं। कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं, होप करता हूं कि आप बहुत अच्छे होंगे। और एग्जाम जो आपका 10 अप्रैल को हुआ है NDA NA का, ये फर्स्ट पेपर जो हुआ है आपका the Best हुआ होगा और ऑफिसर्स बनकर आप निकलेंगे। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहली बात इस वीडियो सॉल्यूशन को शुरू करने से पहले, अपन, मैं आपको थोड़ा सा CLC का जो हमारा जो कैंपस है, CLC DEFENCE के रूप में जो हमने शुरू कर दिया है, उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लूँ आपसे, और CLC के बारे में बात कर लूँ कि CLC है क्या। CLC एक ऐसा नाम है जो NEET IIT-JEE के जो रिजल्ट्स हैं उसके अंदर the Best से best result not only Rajasthan, not only Rajasthan but also all over India. अगर आप देखें तो Best से Best रिजल्ट CLC ने दिए हैं। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं इस बात का, CLC विश्वास दिलाती है आपको इस बात का कि CLC DEFENCE ACADEMY जो है वो भी इसी जो, जो ये परिपाटी चली आ रही है, जो ये लगातार चला आ रहा है सफलताओं का दौर, ये कभी टूटने नहीं देगी। तो प्यारे बच्चों, हमारा जो कोड सेकंड का पेपर हुआ जनरल एबिलिटी टेस्ट का, मतलब मेरा यह था कि ऑफिसर्स हम बनाकर छोड़ेंगे आपको, आप हमारा साथ पकड़ेंगे, हम आपको ऑफिसर्स बना के छोड़ेंगे। मतलब जहाँ कहीं आपने इस पेपर के अंदर कहीं कमी छोड़ी हो तो अभी टाइम है, वापिस अपनी गलतियों को सुधार कर एक बार फिर एक अच्छा साथ पकड़ते हुए और अपनी दौड़ को एक बार फिर शुरू कर दो, और CLC DEFENCE ACADEMY आपके साथ खड़ी है। चलो चलो प्यारे बच्चों, अब बात करते हैं अपन 10 अप्रैल का जो 2022 को पेपर लगा है आपका जनरल एबिलिटी टेस्ट का, जिसको जीएटी कह सकते हैं, सीरीज ए में लेकर आया हूं आपके सामने। तो आप अपनी सीरीज देख लेना कौन सी सीरीज है। तो इंग्लिश का पेपर है आपका ये। तो सबसे पहली बात, आपके जो क्वेश्चंस आते हैं वन टू टेन, ठीक है, हम उनकी बात करते हैं। 1 से 10 तक जो आपके क्वेश्चन है, तो क्या लिखा है कि ये स्पॉटिंग एरर्स के हैं। स्पॉटिंग एरर का मतलब कि आपके पास चार ऑप्शंस रहते हैं, उन चार ऑप्शंस के अंदर एक सेंटेंस होता है। एक्चुअली में सेंटेंस है कि पूरा एक सेंटेंस है, उस सेंटेंस के अंदर कहाँ पर आपको ग्रामेटिकल मिस्टेक दिख रही है, उस ग्रामेटिकल मिस्टेक को अपने को क्या करना है, ढूंढना है और उस एरर को स्पॉट करना है, ठीक है, अपने को रिस्पॉन्स देना है, ठीक है, जहाँ कहीं भी हमें एरर दिखती है। तो फर्स्ट जो सेंटेंस है आपका वो देखो क्या लिखा है, company of 5000 soldiers having marched tirelessly for over 5 days have just moved into their cantonment, no error. तो देखो अब यहाँ पर हम इसकी एरर को अगर फाइंड करें तो सबसे पहली बात देखें कि एक कंपनी ऑफ फाइव, 5000 सोल्जर्स, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इसमें ग्रुप है ये। Having marched tirelessly for over 5 days, over 5 days बिल्कुल सही है। Have just move, अब देखो यहाँ पर इसने क्या कर दिया, यहाँ पे इसने एरर कर दी, क्या लिख दिया इसने, हैव लिख दिया। क्या लिख दिया, हैव। भाई हैव क्यों लिखा आपने, जब आप यहाँ पर क्या लिख रहे हो, क्या लिख रहे हो आप यहाँ पे, एक कंपनी ऑफ 5000 सोल्जर्स लिख रहे हो, इसका मतलब आपका सब्जेक्ट तो क्या है, सिंगुलर है। फिर यहाँ पर आपने हैव लिख दिया, मतलब यहाँ पर क्या आना चाहिए था, है जाना चाहिए था। क्या आना चाहिए था, है जाना चाहिए था। यानी पहला जो आपका है, पहले के अंदर जो एरर है वो थर्ड के अंदर एरर है, ठीक है। हम बात करते हैं सेकंड की। सेकंड है every person who believes in principles must stand up to fight for their convictions, no error.
देखो अब यहां पर भी अपन बात करें तो एवरी पर्सन हु बिलीव्स, क्या लिखा, who believes in principles must stand up to fight for their convictions. तो यहां पर देखो इसने क्या एरर कर दी, क्योंकि यहां पर क्या लिख दिया <clears throat> एवरी पर्सन, फिर क्या लिख दिया बिलीव्स लिख दिया, यानी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस क्या दे दिया, एस दे दिया। इसका मतलब सिंगुलर नाउन है आपका, बिल्कुल है कि नहीं है सिंगुलर नाउन। अगर सिंगुलर है आपका सब्जेक्ट तो यहां पर भैया आपने देर क्यों लिख दिया, यानी यहां पर क्या आना चाहिए था, हिज आना चाहिए था। क्या आना चाहिए था, हिज आना चाहिए था, ठीक है ना, हिज। यानी फर्स्ट का तो आपका हो गया थर्ड, एंड सेकंड का भी आपका क्या हो गया, थर्ड आंसर हो गया। हम बात करते हैं next third question, the Olympic Games reflects the highest spirit of human endeavour and achievement. बिल्कुल होता ही है भाई, क्यों नहीं होता। जो ओलंपिक गेम्स है वो रिफ्लेक्ट करते हैं, हाईएस्ट स्पिरिट को रिफ्लेक्ट करते हैं, किसी ह्यूमन के अचीवमेंट को, उसके ट्रायल्स को बिल्कुल करते हैं। तो पर इसमें अब इसने बोला कि एरर कहाँ है, तो एरर देखो इसके शुरू में इसने एरर दे दिया, क्या कर दिया इसने, यहां पर देखो ओलंपिक क्या लिखा, इसने लिखा ओलंपिक, ओलंपिक है ना, ओलंपिक अपने आप में यहां पर देखो क्या लिखा है, ये प्लूरल है भाई, क्या ये, ये प्लूरल है ना, तो ये अगर प्लूरल है तो ये सिंगुलर क्यों, ये सिंगुलर क्यों दे दिया? तो यानी यहां पर क्या आना चाहिए था, रिफ्लेक्ट आना चाहिए था। क्या आना चाहिए था, रिफ्लेक्ट आना चाहिए था, ठीक है, रिफ्लेक्ट आना चाहिए था। यानी इसमें एरर कहां आ गई, फर्स्ट में आपके एरर आ गई, ठीक है ना। नेक्स्ट है द प्रिंसिपल, फोर्थ क्वेश्चन आपका, द प्रिंसिपल, यानी ये गलत है आपका, ठीक है ना, ध्यान रखना। The principal of the school stress the need for discipline amongst the students. अब देखो यहां पर इसने क्या कर दिया कि द प्रिंसिपल ऑफ स्कूल है, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं यहां पर, stress the need for discipline, बिल्कुल डिसिप्लिन उसको जरूरत होगी। अमंगेस्ट, यहां पर क्या देखो, यहां पर इसने एरर क्या कर दिया, अमंगेस्ट कर दिया। अमंगेस्ट आपको पता होना चाहिए कि दो वर्ड अपने पास हमेशा से रहते हैं, एक रहता है अमंग और एक रहता है अमंगेस्ट। अगर हम बात करते हैं अमंग की, तो अमंग का मतलब कि जो कॉन्सोनेंट्स हैं, ठीक है, कॉन्सोनेंट से पहले और स्टूडेंट्स के साथ, यानी इनके लिए आप अपन नाउन के लिए लगाएंगे। और अमंगेस्ट क्या है, वोल्स के लिए, वोल्स के लिए आता है। तो यहां पर जो है अमंगेस्ट एकदम से क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, एरर है यानी, तो यहां पर क्या आएगा, अमंग द स्टूडेंट्स आएगा। नेक्स्ट है, यानी फोर्थ में थर्ड ऑप्शन आपका गलत है। फिर है fifth, failure is the stepping stone to success, however successive failures are not successive stepping stones to success. भाई देखो क्या दे दिया इसने, स्टेपिंग स्टोन्स, क्या था ये स्टेपिंग स्टोन, जो फेलियर है वो स्टेपिंग स्टोन होते हैं सक्सेस के, ठीक है, और लगातार जो फेलियर्स होते हैं, हालांकि वो सक्सेस के स्टेपिंग स्टोन नहीं होते, स्टोन्स नहीं होते, ये कहना चाह रहा है, स्टोन ही आएगा, ठीक है ना, ये खुद नहीं इसने स्टेपिंग स्टोन ही होगा, स्टेपिंग स्टोन्स नहीं होगा, ठीक है ना।
नेक्स्ट हम बात करते हैं, यानी ये इसमें एरर है, ठीक है। हाँ भाई पीछे को आठ क्वेश्चन हो गए आपके, fifth, six. India's strengths are its diversity of culture and the spirit of tolerance in its people. ठीक है, देखो यहां पर एरर कहां है, देखो एरर कहां है, आपको कहां दिखी एरर? बिल्कुल सर इसमें एरर है। अब क्या एरर है बताओ भाई। देखो सबसे पहली बात यहां पर क्या दे दिया इसने, इन, इन क्यों आएगा भाई? ऑफ इट्स पीपल, क्या आएगा? ऑफ इट्स पीपल, ठीक है। यानी यहां पर इन जो है वो क्या है, यहां पर गलत है, यानी जो थर्ड ऑप्शन है वो आपका क्या है, एरर है। थर्ड ऑप्शन आपका जो है उसमें एरर है, ठीक है। फिर आपका नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो कितने नंबर क्वेश्चन आ गया भाई आपका, question number seven. Once considered nine ninth planet of the solar system, Pluto is today listed as the largest dwarf planet of the solar system. तो क्या लिखा, वंस कंसीडर्ड। अब देखो यहां पर ये कार्डिनल नंबर है ना नाइन्थ, क्या इसके पहले द आता है कि नहीं आता बताओ भाई आप सभी? आता है ना, बिल्कुल आता है कि सर जो कार्डिनल नंबर होते हैं नाइन्थ सिक्स्थ, इसके पहले क्या आना चाहिए, द आना चाहिए। और यहां पर क्या इसने द लगा रखा है क्या? बिल्कुल नहीं लगा रखा। इसका मतलब एरर कहां पर आ गई, एरर कहां स्पॉट हुई है, वन फर्स्ट में एरर दिखाई दे रही है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं अगला, the greatest glory in life is to be able to realise one's dream, dreams and ambitions without trampling on those of others. बिल्कुल वंस, ये तो देखो साफ साफ आपको पता होना चाहिए इतना कि वंस कैसे लिखा जाएगा अपना, कैसे लिखा जाएगा, वंस ऐसे लिखा जाएगा ना। इसका मतलब यहां पर जो है पंक्चुएशन मार्क जो है वो गलत है, और ये जो सेकंड स्पॉट यानी एरर जो है वो किसमें आ रहा है अपना, सेकंड के अंदर एरर दिखा रखा है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं nine number question, to be able to manage one's anger is a reflection of an individual psychological maturity. तो देखो यहां पर ना एरर वैसे इसने हम्म देखो एरर की बात करता हूं मैं आपसे। यहां पर देखो एरर, एरर कहां आपको दिख रही है, देखो एक तो ए, यहां पर क्या आना चाहिए, द। दूसरी बात ये जो एन इंडिविजुअल है ना, अगर यहां पे वंस लिखता तो ज्यादा Best था। तो कहने का मतलब जो एरर है वो कहां पर आ रही है, सेकंड के अंदर एरर आ रही है। To be able to manage, manage one's anger is the reflection of one's, uh, psychological maturity. अब जब आप कहोगे सर यहाँ पे वंस क्यों आएगा, क्योंकि भैया आपने शुरू में भी तो वंस लिखा है ना, तो वंस इसीलिए ही आएगा, उसी के अकॉर्डिंग तो आपका ऑब्जेक्ट होगा ना। यहां, यहां लिखता to be able to manage individual, तो अब हम बात सोच सकते थे। तो यानी वंस, तो यहां पर भी, यहां पर भी क्या आना चाहिए था, वंस आना चाहिए था। बाकी एरर जो है आपका सेकंड के अंदर है। अगला क्वेश्चन है आपका टेन लास्ट। अरे ये देखो, ये तो हलवा मतलब मक्खन क्वेश्चन दे दिया, मतलब इतना ऐसे क्वेश्चन भी यूपीएससी पूछ सकता है क्या? बताओ, इसमें क्या एरर किसी को नहीं मिलेगी क्या? इतना आसान, हाँ मान सकता हूं दो तीन क्वेश्चन में हो सकता है आपको, लेकिन ऐसा क्वेश्चन क्या इसने क्या पूछ रहा है? देखो ये, honest mistake is no more than that, just an honest mistake. भाई आप आंसर तो यहीं पे दे दिया आपने, एन ऑनेस्ट, तो मतलब यहां पर ये क्यों आएगा, यहां पर भी तो क्या आएगा, एन ऑनेस्टी तो आएगा। बताओ यूपीएससी भी देखो आप, है ना, मतलब आंसर आपको देकर पूछ रही है कि आंसर बताओ इसका, ठीक है। तो एन ऑनेस्ट होता है, सबको पता होना चाहिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम बात करते हैं। अब देखो क्या आ गया, इडियम्स एंड फ्रेजेस आ गई। ये तो बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन होता है इडियम एंड फ्रेजेस का। तो ये मान के चलो कि भैया आपको इडियम एंड फ्रेजेस तो बहुत अच्छे से आनी चाहिए, अच्छे से क्या मतलब बहुत अच्छे से, सीधे सीधे दस क्वेश्चन और हर क्वेश्चन चार नंबर का, आपको पता है फोर मार्क्स का क्वेश्चन है, है ना। तो फोर्टी मार्क्स का ये पोर्शन है आपका इडियम एंड फ्रेजेस का ही, स्पॉटिंग एरर्स का भी फोर्टी मार्क्स का ही है, ठीक है। ये फोर्टी मार्क्स का पोर्शन है आपका इडियम एंड फ्रेज का, और फोर्टी मार्क्स का आपको पता ही है कि अगर एक टॉपिक आपका बहुत अच्छे से इडियम एंड फ्रेज का तैयार हो जाता है, इसका मतलब ये समझ लो कि आपने लगभग लगभग कवर कर लिया। अच्छा, पहला क्या लिखा है, क्या लिखना है आपने, इडियम एंड फ्रेज को जो भी है फोर अल्टरनेटिव में से देखना है। तो पहले counting your chickens, counting your chickens क्या मतलब होता है वैसे आपको पता है counting your chickens, counting your chickens जैसे अपन घर में ना कोई अंडे वंडे लेकर आ जाते हैं, एग्स लेकर आते हैं। अब एग्स है तो अपने को ये तो कंफर्म है ना कि भाई अपन अंडे, अपन जो है अंडे जो है, जो एग्स हैं वो गिनेंगे, काउंट करेंगे कि हमें कॉन्फिडेंस है ना इस बात का। किस बात का कॉन्फिडेंस है कि हमें इस बात का कॉन्फिडेंस है कि भाई उसमें से अंडे, अंडे से चिकन यानी चूजे जो है वो निकलेंगे निकलेंगे। क्यों? उसमें से अंडे से चूजे जो है वो निकलेंगे निकलेंगे, इस चीज का हमें क्या है, एक कॉन्फिडेंस है। तो कहने का मतलब जो इसमें ऑप्शन आएगा वो क्या आएगा, कॉन्फिडेंट ऑफ सक्सेस। हम बिल्कुल आश्वस्त हैं, बिल्कुल कॉन्फिडेंस है कि हमें क्या मिलेगी, सफलता मिलेगी, सक्सेस मिलेगी ही मिलेगी। तो ये बात ये कहना चाह रहा है काउंटिंग your chickens मतलब कॉन्फिडेंट ऑफ सक्सेस। सेकंड है the icing on the cake. भाई आपके पास कोई केक है और केक के ऊपर उसके ऊपर आइसिंग यानी उसके ऊपर बर्फ और डाल दी जाए तो आपको बताओ उसका, आपको उसका फायदा मिला कि नहीं मिला? मतलब ये कि आपके पास कोई चीज है, मैं क्या कहना चाह रहा हूं, आपके पास कोई चीज है, ठीक है, आइसिंग केक है, केक के ऊपर आइसिंग कर दिया, तो क्या लिखा है इसने, baked food that is dedicate delicious with a topping. क्या मतलब है इसका? एक्स्ट्रा बेनिफिट, क्योंकि सीधा आंसर तो कभी इडियम्स क्या कभी डायरेक्ट आंसर देते हैं क्या, डायरेक्ट मीनिंग निकलता है क्या कि केक दे दिया तो बैक फूड कर दोगे आप? इसलिए क्या extra benefit over and above and already food deal, getting what you ask for, क्या मतलब more than what is needed. तो एक्स्ट्रा बेनिफिट क्या है, ये एक्स्ट्रा बेनिफिट हुआ कि नहीं हुआ? आप मुझे ये बताओ प्यारे बच्चों, क्या आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट हुआ कि नहीं हुआ?
हुआ ना, तो ये इसका जो ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, सेकंड, सेकंड इसका ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है जी। नेक्स्ट है stitch in time. Stitch in time, stitch in time का मतलब होता है कि भाई आप टाइम से कोई काम है वो कंप्लीट कर लो। स्टिच इन टाइम, टाइम के ऊपर मजबूत रहो अपने, जिससे कि आपको किसी भी तरह का नेगेटिव जो है वो रिजल्ट्स ना मिले। तो क्या ऐसा कोई ऑप्शन दे रखा है क्या? Uh, telling one's efforts efficient, making an effort to succeed, an ability to take timely decision. बिल्कुल लास्ट में देखो क्या लिखा है, timely action that prevents a negative outcomes. क्या लिखा है? Timely action that prevents a negative outcome. यानी इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा भाई प्यारे बच्चों, फोर्थ इसका आंसर होगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? नहीं, फर्स्ट का तो फर्स्ट हो जाएगा, सेकंड का यानी ग्यारह नंबर क्वेश्चन का, बारह नंबर का सेकंड है आपका, और थर्ड का फोर्थ है। और मैं होप करूंगा कि आपने सही किए होंगे, क्योंकि इतना कोई डिफिकल्ट तो पूछा ही नहीं इसने, इतना डिफिकल्ट नहीं पूछा है आप जितना सोच रहे हो, ठीक है ना। अब देखते हैं अगला, कितने हो गए, तेरह, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन, एट सिक्स एंड सेवन। ये भाई ये तो, ये मान लो कि ये तो आपको गिफ्ट में दे दिया है क्वेश्चन इसने, गिफ्ट में कैसे दे दिया आपको सर, गिफ्ट में कैसे दे दिया, क्यों नहीं दे दिया भाई? इससे, इस, इस, इससे आसान क्वेश्चन कभी होता है क्या, ये बताओ आप तो, क्या इससे आसान क्वेश्चन कभी हो सकता है क्या? सिक्स एंड सेवन बहुत बार जिसने भी थोड़ी बहुत कंपटीशन की तैयारी की है उसको पता है कि सिक्स एंड सेवन में कोई आदमी पड़ गया, सिक्स सेवन में पड़ गया मतलब पजल हो गया, कंफ्यूजन हो गया। क्या कंफ्यूजन का है क्या कोई वर्ड इसमें, क्या अल्टरनेटिव है क्या? बिल्कुल है कि sir state of total confusion, कि ऐसी स्टेट में है आप, एक ऐसी पोजीशन में है जिसमें हम ये कह सकते हैं कि आप टोटल कंफ्यूज्ड हैं, टोटल कंफ्यूज हो गए हैं आप, ठीक है। तो इसका third answer, talking twenty, twenty to the dozen. बताओ कि आपने बारह को भी बात कर, देखिए टॉक किया ट्वेंटी टू डजन, बीस से बारह, बीस से बारह मतलब आप बहुत स्पीड से हो, किसी काम को रैपिडली कर रहे हो। ये देखो talking too much, talking out of turn, talking hardly and rapidly, बिल्कुल ये पहला ही ऑप्शन पड़ा है कि आप बहुत तेजी से हो, बहुत जल्दी बात क्या कर रहे हो, टेकिंग कर, टॉकिंग कर रहे हो, ठीक है, बात कर रहे हो। अंडर द वेदर, वेदर के नीचे, मतलब किसी कोई आदमी वेदर के मौसम के अंदर में आ गया, अपन कहते हैं ना इसका, इस आदमी की तबीयत खराब हो गई, यानी इसका वेदर, इसका मिजाज बिगड़ गया। तो बताओ बरसात में चलना क्यों, मतलब एक बात याद रखना, कभी भी अगर इसने ऑप्शन दे दिया तो बरसात है, हाँ, हीट, इससे कोई मतलब नहीं होता। कभी भी आप एलिमेंट्स, कभी भी इडम्स डायरेक्ट मीनिंग नहीं निकालेगा, थोड़ा हटके निकालेगा। अनवेल, To sit on the fence, fence क्या होती है? बाड़ नहीं होती अपने खेतों के चारों तरफ जो बाड़ लगती है, वही तो होती है ना फिंस, है ना, वही तो होती है। तो फिंस यानी क्या लिखना चाह रहा है कि to sit on the fence, किसी बाड़ पर, किसी ऐसी जगह पर आप बैठे हो जिसके बॉर्डर्स क्या है, दो बॉर्डर्स हैं। तो इसका मतलब क्या हो गया कि आप एक ऐसी जगह बैठे हो जहां पर आप क्या हो, अनडिसाइडेड हो, टू बी अनडिसाइडेड हो, आपको आगे का पीछे का आगे रास्ता मिलेगा कि नहीं मिलेगा, यानी अनडिसाइडेड, अनडिसाइड वाली कंडीशन में हो, to sit on the fence हो गया। या आपने ऑप्शन सही किया ना भाई? अच्छा जी, ये हो गया भाई। नेक्स्ट देखते हैं अपन, कितने हो गए, 17, 18 नंबर क्वेश्चन देखो, once in a blue moon, ये बिल्कुल है, रेयरली होता है once in blue moon. Once in blue moon क्या होता है, रेयरली होता है कि नहीं होता है? बिल्कुल होता है, कभी कभार चांद निकलना। थ्रू थिक एंड थिन, किसी ऐसी जगह से निकलना, ठीक है, जिसे अपन कह सकते हैं थिक एंड थिन में पढ़ना, किसी ऐसी सिचुएशंस में पढ़ना, कभी अच्छा होना कभी बुरा होना, बहुत बुरी बुरी कंडीशन से निकलना। तो बताओ भाई क्या लिखा, in genuine friendship through the best of everything, बिल्कुल थ्रू डिफिकल्ट टाइम्स। क्या आएगा इसका option, through difficult times. Like chalk and cheese, कभी चौक कभी चीज, कभी चौक कभी चीज, मतलब कंडीशंस क्या है, दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। तो हम देखो चौक एंड चीज तो बिल्कुल अलग कंडीशन हो गई, तो very different from each other, दोनों चीजें अपने आप में क्या हैं, एकदम से अलग हैं। तो हमने 20 क्वेश्चंस कर लिए हैं, 10 क्वेश्चन हमने इडम के भी कर लिए हैं, 10 हमने स्पॉटिंग एरर्स के कर लिए, और 20 में से होप करूंगा आप ज्यादा से ज्यादा अच्छा क्वेश्चन करके आए होगे, ज्यादा से ज्यादा अपना सॉल्यूशन करके आए होगे, और ज्यादा होना भी चाहिए भाई। ऑर्डरिंग, क्योंकि यहां तक कोई डिफिकल्टी लेवल नहीं था पेपर का, इतना कोई डिफिकल्टी लेवल नहीं था, ठीक है ना, हाँ इतना कोई नहीं था। अच्छा ये क्या आ गया भाई आपके, बिल्कुल P Q R S sentence के जो वर्ड्स हैं उसको ऑर्डर में लिखना, और ऑर्डर का मतलब आपके पास ऑप्शंस रहते हैं कि भाई कौन सा जो ऑर्डर है, जो कौन सा जो ऑर्डर है वो इसमें सही होगा। तो सबसे पहले बात करते हैं, अच्छा ये कहाँ गए, हाँ ये यहां से शुरू होगा भाई। हमें रीअरेंज करना है जंबल पार्ट से सेंटेंस के, और हमें जंबल पार्ट को क्या करना है, जंबल का मतलब होता है कि सेंटेंस इसने डाल दिया आगे पीछे, कोई सा भी सेंटेंस पहले हो सकता है, आर भी पहले आ सकता है, एस भी पहले आ सकता है, पी क्यू कोई भी पहले आ सकता है। तो आपको सेंटेंस को पढ़ना है कि कहां से सेंटेंस शुरू होगा। एक बात हमेशा याद रखना कि ज्यादातर ये सब्जेक्ट जो होते हैं देयर आर, यहां से सेंटेंस हमारे लगभग शुरू हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद हमें समझना होता है कि क्या डीलिंग है, तो डीलिंग के साथ विद आ सकता है कि नहीं आ सकता, है ना, सॉरी, है ना, तो एग्री के साथ विद आ सकता है कि नहीं आ सकता, तो ये चीजें आपको समझनी होती हैं। तो देखो इसमें अपन पढ़ के देखते हैं क्या लिखा, what perhaps the best ways to agree, there are many ways of dealing with them without excessive argumentation with intransigent customers. देखो मैंने आपको बोला कि आप स्टार्ट कर सकते हो, बिल्कुल स्टार्ट कर सकते हो, क्यू से स्टार्ट कर दो आप, हाँ भाई, क्या बोल रहा था मैं कि आप क्यू से स्टार्ट कर दो, ठीक है, क्यू से स्टार्ट कर दो। क्या ऑप्शन में क्यू है क्या कहीं पे? There are many ways of dealing, यहां से शुरू कर दिया अपन ने, तो क्यू से देखो, यहां से क्यू से दो है आपके पास, तो there are many ways of dealing के साथ क्या आना है, with dealing with, dealing with, with them नहीं, विद इंटेलिजेंट कस्टमर्स। तो अगर हम क्यू के बाद में एस लगाते हैं तो क्यू के बाद में एस के बाद में हम पी लगाएं, पी क्या है? Uh, there are many ways of dealing with intelligent customers, but perhaps the best, best way is to agree with them, agree with them. देखो यहां पर आ गया ना Best वे किसके लिए, कस्टमर्स के लिए। यहां कस्टमर पहले आएगा तभी तो उसके बाद में देम आएगा ना, with them without excessive argumentation. तो कहने का मतलब सेकंड ऑप्शन सही है। अगला, in the years of following India achieve remarkable economic development, liberalisation, liberalisation in the year 1991, the landmark reform inaugurate via. Via वाला है तो वाया तो कभी भी, कभी भी पहले नहीं आ सकता भाई। वाया क्या वाया, वाया के आगे कुछ आएगा, ठीक है। अब देखो इसमें आप यहां से शुरू करोगे, देखो इंदा से कोई सेंटेंस शुरू नहीं होना चाहिए, लिबरलाइजेशन से नहीं होना चाहिए, था ना। अगर हम यहां से सेंटेंस शुरू करते हैं, India achieved remarkable economic development, Q से कोई सेंटेंस है क्या? क्यू से बिल्कुल ये लास्ट फोर्थ दिखाई दे रहा है, यहां से हम इसको पढ़ के देखते हैं। क्यू के बाद पी, क्यू के बाद P, India achieve remarkable economics development in the years following, following the landmark reform inaugurate via liberalization in the year 1994। यानी इसमें फोर्थ आपका जो है, फोर्थ ऑप्शन आपका इसमें सही होगा, ठीक है ना। नेक्स्ट हम बात करते हैं question number 23, was the victory secured by the women hockey team in the arena of sports, perhaps against Australia in the Tokyo Olympics, the greatest moment in Indian, uh, Olympic history? बताओ भाई सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहले क्या आएगा, कहां गया, ये रहा। बताओ सबसे पहले क्या आएगा। देखो सोचा आप, दिमाग लगाया आपने, हाँ? बिल्कुल लगाया होगा ना। हाँ बताओ भाई। देखो इसमें हम बात करते हैं कि सेंटेंस शुरू कहां से होगा, ठीक है। तो देखो यहां से अगर हम स्टार्ट करते हैं, in the arena of sports, कि आज स्पोर्ट्स की इस एरिया, इस फील्ड में, इस युग में शायद, शायद The greatest, greatest moment जो आया होगा भारतीय ओलंपिक हिस्ट्री के लिए, क्योंकि स्पोर्ट्स के एरिया में जो ग्रेटेस्ट मोमेंट आया होगा वो क्या होगा, वो ये था कि victory secure by women hockey team against Australia in the Tokyo Olympics. बिल्कुल QSPR। नेक्स्ट है, in terms of GDP and GNP for gauging the success of a nation which are the two major determinants economics progress is determined. क्या आना चाहिए भाई बताओ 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 बताओ। देखो स्टार्ट अगर हम यहां से करते हैं, इन से नहीं, विच से नहीं, फॉर से नहीं, इकोनॉमिक्स से हम स्टार्ट करें। इकोनॉमिक्स प्रोग्रेस क्या करें, economic economic progress is determined, S से हम स्टार्ट कर रहे हैं। फिर P, in terms of GDP and GNP which are the two major determination for gauging the success of a nation. तो बिल्कुल इसमें SPRQ होगा। 24 क्वेश्चन अपन ने कर लिए हैं। Question number 25, with the aplomb of a stage artist that they are not man of straw, they can twist and shake their bobbly heads, mesmerizing the global into believing. यानी हमारा जो क्वेश्चन नंबर 25 है, तो बताओ इसमें कहां से शुरू होना चाहिए, बताओ क्या आर से शुरू हो सकता है क्या? They can twist R P S Q, क्यों नहीं हो सकता? बिल्कुल हो सकता है। They can twist and shake their bobbly heads, bobbly heads with the aplomb of a stage artist, mesmerizing the global into believing that they are not man of straw. यानी इसमें क्या आएगा, इसमें प्यारे बच्चों, हम्म, इसमें 25 में जो हमारा आंसर है वो सेकंड होगा। अगला है of its rain soaked where and on the other there are, on the one hand there is immense beauty, the artifacts of its visible modernity. तो बताओ भाई इसमें सबसे पहले क्या आना चाहिए, बताओ इसमें सबसे पहले क्या आना चाहिए, 26 में सबसे पहले क्या आना चाहिए भाई? देखो एंड से कभी सेंटेंस शुरू नहीं हो सकता, ऑफ से सेंटेंस जल्दी से शुरू नहीं होते हैं, क्योंकि ये अपने आप में कनेक्टर है और ये प्रीपोजिशन है, आपको पता है। ऑफ इट्स, ऑफ इट्स, इट्स का मतलब इससे पहले कुछ होगा ना, इट्स के लिए तो होगा कि नहीं होगा? आ, अगर हम सेंटेंस को शुरू करें, on the one hand there is the immense beauty, यहां से हमारा सेंटेंस शुरू हो रहा है, बिल्कुल ब्यूटी ऑफ इट्स रेन सॉक्ट है ना, बिल्कुल यही होगा भाई, ठीक है। फिर उसके बाद क्यू आ गया, and on the other there are the artifacts of its visible modernity. इसमें ज्यादा टाइम लगाने की जरूरत है नहीं आपको। Question number 27, are often rooted the causes of extreme poverty in the inequalities of social system, the correct sequence. The causes क्या है, क्या कॉजेज है भाई?
The causes क्या है? अब ये देखो, इसने तो खुद ने आंसर स्टार्ट कर लिया और कॉजेज से स्टार्ट होगा ये तो। बताओ आप क्या कारण क्या है, क्या कॉजेज हैं? The causes of extreme poverty, जो कारण है एक्सट्रीम, एक्सट्रीम पॉवर्टी के, वो क्या है? Are often rooted in the inequalities of social system. जो हमारा सोशल सिस्टम है इसके अंदर जो इनइक्वलिटीज है, मतलब जो गरीबी के जो एक्सट्रीम पॉवर्टी के जो कारण है, कारण है वो रूट करते हैं किसमें? इनइक्वलिटीज में, क्योंकि सोशल सिस्टम में असमानता है, तो कहने का मतलब इसमें क्यूपीआरएस आ जाएगा, क्यूआरपीएस आ जाएगा। A person by the way he behaves and you must जज, not by the way he looks. ये तो एक सेंटेंस आप इसको बोल के देखो समझ लोगे क्या लिखा है कि you must जज, you must जज a person by the way he behaves and not by the way he looks. <laughs> देखो क्या लिखा है कि तुम्हें एक ऐसे आदमी को जज करना चाहिए कि वो बिहेव कैसे करता है, ना कि इस तरह से कि वो दिखता कैसा है, उसका लुक कैसा है। ठीक है डियर्स, हम बात करते हैं 29, to the greatest number of people that causes the least discomfort whenever in doubt always opt for the option. तो देखो इसमें क्या आना चाहिए, देखो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, बिल्कुल है ये, ये सेंटेंस बिल्कुल आपके लिए, आपको थोड़ा सा यहां पर दिमाग लगाना पड़ा होगा भाई, मैं मानता हूं बिल्कुल लगाना पड़ा होगा। कैसे? देखो to the greatest number of people, बिल्कुल सेंटेंस का पार्ट है ये तो बीच का। The causes that list, that causes, causes क्या है, यानी इससे पहले कोई सेंटेंस है आपका, always opt for the option. अगर हम यहां से सेंटेंस को शुरू करते हैं, ठीक है, एक मिनट, हाँ कहां से शुरू करते हैं अपन, यहां से शुरू करते हैं कि to the greatest number of people. तो वेनेवर से अगर मैं इसको स्टार्ट करता हूं, किससे शुरू करता हूं, वेनेवर से, तो कहां से है भाई, है क्या इसमें आर? बिल्कुल आर यहां भी है, यहां पे है। फिर इसके बाद में एस अगर आ जाए, whenever in doubt always opt for the option, बिल्कुल ये देखो डाउट ऑलवेज, डाउट ऑलवेज, क्या लिखा, डाउट ऑलवेज, ठीक है, द ऑप्शन दैट, क्या लिखा, ऑप्शन के बाद में दैट, ऑप्शन के बाद में that, discomfort to, discomfort to the greatest number of people, clear, यानी इसके अंदर ऑप्शन होगा आपका थर्ड से आपका ऑप्शन है। लास्ट है आपका brought by bad times against the despondency our greatest defense faith and belief are. तो फेथ एंड बिलीफ जो है ये तो आपका सब्जेक्ट हो गया ना, फेथ एंड बिलीफ आर, यहां से तो सेंटेंस शुरू हो गया, हेल्पिंग वो दे रखी है, ठीक है, फेथ एंड बिलीफ आर, यानी एस कहां पर दे रखा है आपको, बिल्कुल यही आपका आंसर हो जाएगा। एस के बाद में आर, आर क्या दे रखा है, our greatest defence, faith and belief are our greatest defence, ठीक है, डिफेंस है क्योंकि फेथ और बिलीफ क्या है, हमारे सबसे बड़े डिफेंस है। किसके अंदर डिफेंस काम आते हैं हमारे, अगेंस्ट द डिस्पोंडेंसी, जब हम निराश हो जाते हैं, ब्रॉट बाय बैड टाइम्स, बुरे टाइम के अंदर जब हम निराश हो जाते हैं तो फेथ और बिलीफ ही कैसे ग्रेटेस्ट डिफेंस है, रक्षा हमें करते हैं, हमें नहीं, हमारे, हमें सिक्योर करते हैं। तो ये 30 क्वेश्चंस आपके हो गए। अब देखो आपके आगे एनमस आ गए है ना, तो क्वेश्चन नंबर 31 से आपके ये है, आपको चार वर्ड दे रखे हैं, फोर वर्ड्स दे रखे हैं। इन फोर वर्ड्स के अंदर जो अपोजिट है मीनिंग के अंदर, इसके अंडरलाइन के अपोजिट है वो इस, इसी को तो हमको ढूंढना है। तो क्या लिखा है, ही एसेंशियली क्रूड। क्रूड क्या होता है, देखो क्या होता है क्रूड भाई, क्रूड होता है अनसिविलाइज्ड बंदा, ठीक है ना, अनसिविलाइज्ड, जो अनसिविलाइज्ड हो, बारबरिक पर्सन हो, है ना। तो अब देखो इसमें रिफाइंड होगा बिल्कुल, बैलेंस पर्सन भी नहीं हो सकता, कोर्स और एगर भी नहीं हो सकता। अनसिविलाइज्ड, रिफाइंड क्या होता है, सिविलाइज्ड बंदा जो सिविलाइज्ड हो, ठीक है ना। तो कहने का मतलब क्रूड का जो है अपोजिट है रिफाइंड, ठीक है। इसके बाद देखो अपना नेक्स्ट, यानी इसके अंदर क्या आंसर आ जाएगा, रिफाइंड। नेक्स्ट है his confidence is high, confidence उसका हाई है, कॉन्फिडेंस का मतलब बहुत कॉन्फिडेंस वाला बंदा है। तो कॉन्फिडेंस, एगरनेस, एंडोरेंस सब एक ही मीनिंग होते हैं, स्टेडफास्टनेस भी एक ही बात होता है। डिफिडेंस, डिफिडेंस होता है कोई बंदा ना थोड़ा सा शर्मीला टाइप का इंसान होता है, अपने आप के अंदर खोया हुआ इंसान होता है। डिफिडेंस, वो खोल बोल नहीं पाता, विश्वास नहीं होता, यानी इसके अंदर 32 का आंसर होगा 1। His integrity is not is, integrity क्या होती है, इंटीग्रिटी क्या होती है, इंटीग्रिटी, इंटीग्रिटी ऑनेस्टी है ना, किसी बंदे के अंदर इंटीग्रिटी है यानी उस पर विश्वास किया जा सकता है, इंटीग्रिटी है, है ना। तो उसकी इंटीग्रिटी क्या है, स्किलफुलनेस, सेम, ये तो सिनोनिमस हो गए, सिनोनिमस हो गए। डिपेंडेबिलिटी भी सेम है, एबिलिटी, ये डिसऑनेस्टी क्या हो जाएगा इसका, इसका डिसऑनेस्टी हो जाएगा। नेक्स्ट क्या कह रहा है ये, she is benevolent individual, बहुत अच्छा आदमी अभी बेनेवोलेंट है दूसरों के लिए, है ना। तो इसका क्या बताना है आपको, इसका ये देखो, ये कभी भी आता है ना, एक बात याद रखना, ये जो बी एन होता है ना, ये जो B N E, B E N E, ये किसी पॉजिटिव रिस्पॉन्स में आता है हमेशा। किस में आता है, पॉजिटिव रिस्पॉन्स में आता है। भी बहुत अच्छा आदमी है कोई, ठीक है, और जब ये आ जाता है ना मॉल, इसका मतलब होता है कि नेगेटिव अर्थ देता है। ज्यादातर इस इन सेंटेंसेस के अंदर, इन वर्ड्स के अंदर ये वाला जो है ना ऑप्शन में आपको मिलता ही मिलता है, याद रखना इस बात को। अगला है his sartorial manner is जज। सार्टोरियल मैनर होता है स्टाइलिश, फैशनेबल, कोई बंदा बहुत ही फैशनेबल है, बहुत ही स्टाइलिश है, बहुत ही मतलब उम्दा है एकदम से, है ना, सिविलाइज्ड है बंदा, सिविलाइज्ड बंदा है, कॉम्प्रोमाइजिंग बंदा है, अनकॉमन बंदा है। तो इसका मतलब अगर ये स्टाइलिश होता है तो यहां पर ऑप्शन में क्या हो जाएगा, अनस्टाइलिश हो जाएगा, सिंपल। आगे the piece of arts is authentic. Authentic का मतलब क्या, जेन्युइन होता है, बिल्कुल होता है। एक्सपेंसिव हो सकती है चीज, रेयर हो सकती है चीज, लेकिन फेक, ऑपोजिट क्या हो जाएगा, फेक, सिंपल है। आगे the deluge affect the population. अच्छा डेल के क्या होता है, फ्लड होता है, कि फ्लड ने क्या किया, पॉपुलेशन को अफेक्ट किया। इसका जो आ, अपोजिट होगा वो ड्रॉट होगा, ये लिखा ही हुआ है इसमें तो। डीजल बरसात होती है, क्लाउड ब्रेस्ट बादल का फटना, डिफोर्टेशन, ये सब एक ही मीनिंग में है। नेक्स्ट है, कितने हो गए? 37, है ना। His dedication is known to all, dedication, उसकी जो डेडिकेशन है वो सब सबके लिए, तो यानी वो बंदा बहुत ही क्लियर, क्लैरिटी वाला है, बिल्कुल हॉस्टिलिटी वाला है, एंगर वाला है, तो कहने का मतलब सबको पता है कि वो डेडिकेशन, डेडिकेटेड बंदा है। तो अपैथी क्या होती है? इसके अपोजिट हो जाती है, ठीक है, अपोजिट हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? नेक्स्ट है, यानी इसमें आंसर क्या हो जाएगा? Third. The press, the perspicacity was remarkable, उसकी जो प्रेस्पिसिटी है वो रिमार्केबल है, तो स्मार्टनेस होती है, बिल्कुल होती है, डेडिकेशन हो सकता है, है ना। आ, यानी कहने का मतलब वो बंदा जो है वो एक ही है यार, ये मतलब इसने ये जो पूछा है ना सेम से ही पूछे हैं। बताओ, डलनेस, नेगेटिव क्या हो जाएगा इसका? डलनेस, यानी इसका सॉरी अपोजिट क्या हो जाएगा? Dullness. He has penchant for spicy food, मतलब बहुत ज्यादा वो पसंद करता है, बहुत ज्यादा लाइक करता है किसको? स्पाइसी फूड को, तो लाइक करता है, इसका मतलब डिसलाइक, अपोजिट क्या होगा इसका? डिसलाइक। नेक्स्ट देखो, ये लास्ट आपके 10 क्वेश्चन है जो कि सिनेमस के हैं आपके। After a good meal it's important compliment, किसी को हम कंप्लीमेंट क्या लिखा? After a good meal it's important to pay compliment to the chef. Chef को आप कंप्लीमेंट देते हो, मतलब आप उसको कंप्लीमेंट कर रहे हो, क्या कर रहे हो उसको आप कंप्लीमेंट कर रहे हो। कंप्लीमेंट का मतलब क्या होता है भाई? किसी की आप प्रशंसा कर रहे हो, प्रेज कर रहे हो, नहीं कर रहे क्या? तो बिल्कुल प्रेज हो जाएगा। हाँ, लाउडेबल क्या बोला? लाउडेबल, लाउडेबल क्या होता है भाई? लाउडेबल क्या होता है? प्रेज वर्थी होता है। फिर क्या कंपिटेंट, कंपिटेंट क्या होता है? कंपिटेंट, कंपिटेंट, कंपिटेंट क्या होता है? कैपेबल होता है। कोई बंदा कंपिटेंट है, कैपेबल है भाई, ठीक है ना। Diligent, diligent in submitting assignment, वो बहुत ही डिलीजेंट है, बहुत ही डिलीजेंट, थोड़ा सा आपको डिफिकल्ट लगा होगा। डिली डायलिंग होता है बहुत, डिलीजेंट क्या होता है? मतलब बहुत ज्यादा एक्टिव बंदा है कोई, वो देरी नहीं करता, वो काम को बहुत टाइम पे करता है, ठीक है। तो डिले डिलेइंग वाला या प्रोस्केस्टिनिंग, ये भी इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट का मतलब ही नहीं है इससे। हाँ ये लिखा है कंसेंटेंस, है ना, ये इसका आंसर होगा, जो बंदा बहुत ही एक्टिव है, डिलीगेंट है, मतलब एक्टिव बंदा है। He appears to be reticent. Reticent का मतलब क्या होता है? रेटिसेंट देखो इसमें थोड़ा सा यहां पर यूपीएससी ने क्वेश्चन में कहीं ना कहीं देखो, अगर हम बात करते हैं कि कोई रेटिसेंट बंदा क्या होता है, दूसरों से अलग अलग रहने वाला, दूसरों के साथ मिक्सअप नहीं होता, ऐसे आदमी तो होता है ना। तो एक्सपेंसिव का मतलब ही नहीं है, जोली खुश रहने वाला। साइलेंट, देखो साइलेंट है, यहाँ पर इसने विथड्रॉन देते, देखो सबसे नजदीक तो विथड्रॉन ही है, और ये आंसर की में आपको विथड्रॉन ही मिलेगा, हंड्रेड परसेंट विथड्रॉन ही मिलना है। लेकिन इसने अगर साइलेंट दे दिया, साइलेंट भी वही बंदा होता है जो रेटिसेंट होता है। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं यहाँ पर कंफ्यूजन की स्थिति की है यूपीएससी ने, ठीक है, क्योंकि दोनों का मीनिंग सेम है, लेकिन अगर सबसे ज्यादा सिमिलर की हम बात करते हैं तो विड्रॉन है, ठीक है, क्लियर। विड्रॉन भी क्या होता है, अलग थलग रहने वाला दूसरों से। अच्छा, नेक्स्ट हम बात करते हैं 46, he is always jovial. Jovial बहुत खुशी वाला इंसान, बहुत ही खुशी वाला इंसान भाई, खुशी वाले इंसान, जैसे आप खुश रहते हो ना वैसे खुशी वाला, बहुत खुश रहता है जो इंसान, तो चीयरफुल हो गया, क्या हो गया, चीयरफुल हो गया, बिल्कुल सही है। Mohan remains morose these days, बहुत उदास रहता है भाई, चरपी बातें करने वाला, जनरस इंट्रोस्पेक्टिव, अं-, अं-, अंदर ही अंदर रहने वाला, यानी सलन, ठीक है। He was reluctant learner, reluctant मतलब, रेलक्टेंट लर्नर होता है मतलब बहुत ज्यादा रेलक्टेंट है बंदा, रेलक्टेंट होता है इच्छा नहीं होती किसी इंसान की किसी चीज को सीखने की, तो इच्छा नहीं होना तो एगर और फियरफुल, इसका तो मतलब ही नहीं है, अनविलिंग हो जाएगा। अमित ऑप्टिमिस्टिक है, ऑप्टिमिस्टिक है किसको लेकर, इन्वेस्टमेंट को लेकर, ऑप्टिमिस्टिक मतलब सेंजन हो गया। Sachin is very cooperative, cooperative बंदा, कॉपरेटिव बंदा कंप्लेसेंट होता है, कोऑपरेटिव और कंप्लेसेंट एक ही सिमिलर है। देखो कवर्ट होता है, अंदर छुपा के रखना, किसी को सीक्रेट में रखना, किसी चीज को सीक्रेट करना है ना, कंप्लेसेंट करना, कन्वीन करना, किसी बात को दबा के रखना। तो कहने का मतलब कोऑपरेटिव है, बहुत ज्यादा कोऑपरेटिव है तो कंप्लेसेंट है। तो कहने का मतलब ये आपके 40 क्वेश्चंस थे, ठीक है डियर्स। और 50 क्वेश्चन में मान सकता हूं कि दो तीन, दो तीन क्वेश्चन तो सभी सीरीज के सभी जो है आपके दस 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 क्वेश्चन थे आपके, ईडम्स के 10 थे और थे नहीं, पाँच सात दस से क्वेश्चन तो ऐसे होते ही हैं कि जो लगभग लगभग डिफिकल्टी लेवल में आते ही हैं। बाकी पेपर मॉडरेट था, बहुत ही आसान पेपर अब की बार पूछा है इसने, NDA ने, बहुत यूपीएससी ने बहुत ही आसान पेपर पूछा है। और होप करता हूं कि आपने अच्छे से अच्छा अपना काम किया होगा, Best से Best काम किया होगा। और देखो आगे से अपने को प्रिपरेशन शुरू कर देनी चाहिए भाई, प्रिपरेशन को शुरू कर ही देना चाहिए। ऐसा नहीं है कि भाई आपने आंसर की मिला ली और भाई हाँ भाई हो गया भी हो गया मेरा आंसर की में ठीक है, कहीं एक दो क्वेश्चन हो सकते हैं भाई, कोई आंसर की आने के बाद बाकी तो पता चलता है, ठीक है ना। पर कहने का मतलब मेरा ये है कि तैयारी जो है वो सही टाइम पर शुरू कर देनी चाहिए। अभी ये अपना पेपर जो लगा है 10 अप्रैल को लगा है NDA, आप देख पा रहे हो NDA का फर्स्ट हुआ है, अभी इसके बाद में फिर NDA सेकंड भी होगा ना, इसी साल होगा। तो सेकंड की प्रिपरेशन के लिए अपन ने बैच शुरू कर दी है, ठीक है। CLC में आओ आप, अपना जो भी एनरोलमेंट है वहाँ का जो एडमिशन सिस्टम है उसको आप फॉलो करें, डिसिप्लिन के साथ अपना काम को शुरू कर दें। आपकी पूरी की पूरी जो हमारी टीम है वो उस काम में लग गई है, ठीक है डियर्स। तो बिल्कुल आप आएँ और अपनी जो प्रिपरेशन है उसको आगे शुरू कर दें। तो ठीक है डियर्स, आज के लिए इतना ही। Thank you so much, have a nice day.
Hello everyone, myself Kishore Shekhawat, team physics CLC Sikar. जैसा कि आप जानते हैं, CLC अपनी बेहतरीन टीम के साथ और बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट के साथ NEET और JEE में शानदार काम करते आ रही है।
जैसा कि आप जानते हैं, आजकल डिफेंस भी एक बहुत शानदार एरिया अपने बेहतरीन करियर के लिए बनते जा रहा है। तो पब्लिक की भारी डिमांड के आधार पर CLC ने डिफेंस में भी अपना कदम रख दिया है। जैसा कि आप जानते हो, 10 अप्रैल 2022 को NDA का पेपर हुआ था, जिसमें फिजिक्स के कुछ क्वेश्चंस हैं, उनका हम सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 51 से अपन शुरू करते हैं। तो इसमें क्वेश्चन क्या है, what is the mass of material whose specific heat capacity is 400 joule per kg per degree Celsius for a rise in temperature from 15 to 25 when heat received is 20 kilojoule। तो सिंपल एक बेसिक क्वेश्चन है। यहाँ ये जो हीट है, जो रिक्वायर्ड हीट है, वो जैसे आप जानते हैं जो रिक्वायर्ड हीट है या हीट का जो जो यूज होता है वो दो तरह से होता है। एक है ड्यूरिंग टेम्परेचर चेंज और दूसरा होता है ड्यूरिंग फेज कन्वर्जन, और दोनों के ही क्वेश्चन यहाँ पूछे गए हुए हैं। जैसे आप देखो यहाँ पे क्वेश्चन आपका है ड्यूरिंग टेम्परेचर चेंज, तो during temperature change required heat delta Q is equal to होता है M S delta theta, M S delta theta. और हमसे यहाँ पूछा गया मास, तो जैसे इसमें अपन इसको सॉल्व करें, mass M is equal to ये है delta Q upon S into delta theta. Delta Q given heat, तो हमारे पास हीट कितना है साहब, ये 20 किलो जूल, यानी 20 into 1000 upon S, specific heat आपको दे रखा है 400, 400, temperature rise 15 to 25, it means 10 degree Celsius का टेम्परेचर डिफरेंस आपका है। अब इसको अपन सॉल्व करें तो जैसे इसको आप सॉल्व करते हैं, इसको अपन यहां से कर दें कैंसिल, और डबल जीरो भी यहां से अपन करें cancel, twenty upon five, sorry twenty upon four, that mean five K G. तो इसमें अमाउंट कितना हो जाएगा, फाइव के जी। ओके, तो next question, the specific latent heat of vaporization of a substance is the quantity of heat needed to change unit mass from, from, from. तो ये है साहब क्या है, ये है आपसे क्वेश्चन पूछा है किसी पदार्थ के वाष्पन की विशिष्ट गुप्त उष्मा, उष्मा की वह मात्रा है जो उस पदार्थ के एकांक द्रव्यमान को, तो ये एक तरह से फेज कन्वर्जन के लिए रिक्वायर्ड हीट है, जिसमें हम लोग पढ़ते हैं डेल्टा क्यू या Q is equal to M L.
एल यहाँ पे लेटेंट हीट है जिसको अपन लिखे यहाँ पे L is equal to Q by M. तो पर यूनिट मास एकांक द्रव्यमान के फेज कन्वर्जन के लिए आवश्यक ऊष्मा है। अब फेज कन्वर्जन जैसे अपन करते हैं तो फेज कन्वर्जन में जैसे अपन ice to water, water to vapour बनता है, तो उसी के अकॉर्डिंग है। तो वेपराइजेशन में होता है क्या है, वाटर का वेपर में कन्वर्जन होता है। तो इसका सही आपका आंसर कौन सा जाएगा? और जिसमें यह भी ध्यान, ध्यान रखना है अपने को कि ड्यूरिंग फेज कन्वर्जन जो अवस्था परिवर्तन होता है उसके दौरान ताप और दाब यानी टेम्परेचर और प्रेशर हमेशा कांस्टेंट रहते हैं। इसका मतलब वो है क्या, वो एक आइसोबारिक और आइसोथर्मल प्रोसेस होते हैं। ठीक है, आइसोबारिक यानी प्रेशर कांस्टेंट होता है और वहां टेम्परेचर भी आपका कांस्टेंट रहता है, तो वो आइसोबारिक और आइसोथर्मल प्रोसेस के एग्जांपल होते हैं। तो सिंपल है, तापमान में बिना कोई परिवर्तन के वाष्प अप, तापमान के बिना परिवर्तन के, जैसे आप देखो फर्स्ट लिखा ऑप्शन कि तापमान में परिवर्तन के साथ द्रव अवस्था से वाष्प अवस्था में तापमान में तो परिवर्तन नहीं होता है, तापमान बिना कोई परिवर्तन के द्रव अवस्था से वाष्प अवस्था में परिवर्तन के लिए आवश्यक उसमें बिल्कुल इसका आपका सेकंड आंसर है वो राइट हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं आगे अपन। तो अगला क्वेश्चन है, evaporation from the surface of a given liquid takes place more rapidly when। ये कह रहा है किसी दिए गए द्रव्य के पृष्ठ से वाष्पीकरण कब अधिक तेजी से होता है। तो वाष्पीकरण तब अच्छा होता है, मान लो कि हमारे पास एक सरफेस है, जैसे फॉर एग्जांपल ये कोई सरफेस है हमारे पास और इसका रेडियस मान लो कितना आर है या इसका सरफेस एरिया कितना ए है, तो जो इसकी सरफेस से हीट यहां से इमिट होती है वो हीट डिपेंड कैसे करती है। तो हम जो स्टीफन्स लॉ पढ़ते हैं तो स्टीफन्स लॉ के अकॉर्डिंग आप जानते हैं कि पर यूनिट एरिया पर सेकंड जो इमिटेड अमाउंट ऑफ एनर्जी होता है वो होता है सिग्मा इंटू टी की पावर फोर, या टोटल जो amount of energy, total amount of energy radiated from any body, किसी भी सरफेस से जो एनर्जी इमिट होती है उसका वैल्यू हमारे पास कितना है, सिग्मा ए इंटू टी और टी की पावर फोर, यहाँ टी है टेम्परेचर और ए है इसका सरफेस एरिया। तो किसी बॉडी का टेम्परेचर जितना ज्यादा होगा और उसका सरफेस एरिया जितना ज्यादा होगा उससे होने वाला वाष्पीकरण जो है या इवोपरेशन जो है वो हमेशा उतना ही ज्यादा होगा। इसका मतलब कैसे है, फर्स्ट कह रहा है कि जब तापमान ज्यादा हो और एरिया भी बड़ा हो, बिल्कुल the temperature is high and the surface area of the liquid is large, तो इसका फर्स्ट आंसर आपका सही चला जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट में अपन चलते हैं।
तो अगला क्वेश्चन आपका है देखो कि which of the following statement correctly explains explain the existence of a positive force between two charges। यानी ये कैसे कैसा क्वेश्चन कैसा है कि हमारे पास दो चार्ज है, उन दो चार्जेस के बीच ऐसी कौन सी कंडीशन है जब उनके बीच में रिपल्सन फोर्स यानी पॉजिटिव फोर्स है वो होता है। पॉजिटिव फोर्स का मतलब रिपल्सन फोर्स के अकॉर्डिंग अपन यहाँ यूज करेंगे। तो सिंपल क्वेश्चन है, आप जानते हैं लाइक चार्जेस हैं उनके बीच, यानी जो सजातीय आवेश होते हैं उनमें होता है रिपल्सन, उसको अपन पॉजिटिव फोर्स मानते हैं। और जो आपके विजातीय आवेश होते हैं, अनलाइक जो आवेश होते हैं, अनलाइक एक प्लस एक माइनस, और उनके बीच फोर्स कैसा होता है वो आपका अट्रैक्शन का होता है। तो फर्स्ट इसमें दे रखा both the charges are positive, बिल्कुल ठीक है। Both the charges are negative, बिल्कुल ठीक है। और थर्ड कह रहा है कि both the charges are oppositely charge, दोनों आवेश विपरीत आवेशित होने चाहिए। अपोजिटली चार्ज एक प्लस एक माइनस, तो वहां तो अट्रैक्शन आ जाएगा, वहां चार्ज एक प्लस और माइनस होने से फोर्स कैसा आएगा, नेगेटिव आएगा। तो इसका आंसर आपका जाएगा कौन सा, A only, B only, only A and B. तो आप देखो A and B, A and B only, केवल ए और बी, ए और बी बहुत इसके आंसर आपके हो जाएंगे, ठीक है। थर्ड इसका आंसर आपका राइट हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट में। हाँ जी, अगला क्वेश्चन आपका है कि हाँ जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। An electric wire of resistance 50 ohm is cut into 5 equal wires. These wires are then connected in parallel. What is the equivalent resistance of this combination? तो हमारे पास एक 50 ओम का कोई रेजिस्टेंस है जिसको पहले अपन ने 5 इक्वल पार्ट्स में कट किया है। जैसे मान लीजिएगा हमारे पास ये कोई वायर है और इस वायर का रेजिस्टेंस होता है क्या, R is equal to होता है रो एल बाई ए। और जब अपन इसको इक्वल पार्ट्स में ऐसे कट करते हैं उस दौरान इसका cross section area, nature of material constant रहेंगे, सिर्फ लेंथ आपकी वेरी करेगी। तो इसका मतलब रो और ए कांस्टेंट है और ऐसी कंडीशन में आर प्रोपोर्शनल टू हो गया एल। हम इसको लेंथ वाइज 5 पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, तो ऐसे में अगर लेंथ को आपने एल बाई फाइव किया तो रेजिस्टेंस कितना आर बाई फाइव हो जाएगा। तो ऐसी स्थिति में देखो R dash is R dash upon R is equal to L dash upon L, L dash हमारे पास कितना एल बाई फाइव अपॉन कितना एल, तो ये हो गया वन बाई फाइव। इसका मतलब जो एक सेगमेंट हमको मिलेगा उसका रेजिस्टेंस कितना है आर बाई फाइव। आर हमारे पास था fifty ohm upon five, that mean ये टेन ओम हो जाएगा।
तो एक सेगमेंट है, उसका एक पीस जो है वो 10 ओम का है। अब कहा जा रहा है कि इन सबको अगर हम जोड़ दें किसमें, पार्श्व क्रम में, समांतर क्रम में, पैरेलल ऑर्डर में, तो इसके समांतर क्रम में जोड़े जाने के पश्चात जो इसका इक्वल रेजिस्टेंस आएगा, तो आप जानते हैं कि जब अपन ज्ञात करते हैं इक्वल रेजिस्टेंस किसमें, समांतर क्रम में, वो होता है R by N, R by N. R यहाँ पे है रेजिस्टेंस ऑफ वन वायर, जिसका वैल्यू कितना हमारे पास 10, और कितने वायर्स हैं 5, तो 10 अपॉन 5 that mean 2 ohm इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है जी, तो इसका आंसर आपका 2 ओम। नेक्स्ट, तो अगला क्वेश्चन आपका है देखो कि the electric field lines from an isolated positively charged conducting sphere are. एक हमारे पास कंडक्टिंग स्फीयर है और उससे बनने वाली विद्युत क्षेत्र रेखाएं जो हैं वो किस प्रकार की बनती हैं। तो देखो साहब, ये मान लो हमारे पास एक स्फीयर है और इसको आपने दे रखा है चार्ज पॉजिटिवली चार्ज्ड। चार्ज की पॉजिटिव होने पर जो इसकी फील्ड लाइंस बनती हैं वो हमेशा बनती है एक तो नॉर्मल टू सरफेस, इस सरफेस की हमेशा राइट एंगल में बनेगी, और ऐसे में है कैसे, ये सब है radially outward, radially outward surface पे ठीक 90 पे होती हैं और हमेशा रेडियली आउटवर्ड बनेगी। तो ऑप्शन देखिएगा कि चालक पृष्ठ के स्पर्श रेखीय गलत है, चालक पृष्ठ के समकोण है बिल्कुल ठीक है, और गोले के केंद्र की तरफ बिल्कुल गलत हो गया। ये इसका फर्स्ट पार्ट ठीक है, चालक पृष्ठ के समकोण पे है, राइट एंगल्ड है, परंतु है कैसे गोले के सेंटर की तरफ, सेंटर की तरफ नहीं है, आउटवर्ड है। चालक के पृष्ठ से किसी भी कोण पे गलत बात है, हमेशा कैसा किसी एंगल पे ना होकर के राइट एंगल पे होंगी। तो फोर्थ ऑप्शन आपका देखो ये क्या कर रहा है, at right angle to the conducting surface and outward from the centre of the sphere, बिल्कुल ठीक है, outward from the centre of sphere, proper आप लैंग्वेज यूज करेंगे तो रेडियली आउटवर्ड बेहतर रहेगा, और इसी कारण इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा फोर्थ।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dayal Chaudhary, team CLC team chemistry. आज अपना NDA का पेपर डिस्कस करने जा रहे हैं। Which one of the following is not a solution, कौन सा सॉल्यूशन नहीं है ये आइडेंटिफाई करना है। तो अलॉय ये होमोजीनियस मिक्सर होता है टू और मोर देन मेटल्स का। मिल्क की बात करें तो ये एक प्रकार का कोलाइडल सॉल्यूशन होता है, इमल्स में अपन काउंट करते हैं, ऑयल और वाटर का ये मिक्सर है। एयर में आपको पता है डस्ट पार्टिकल्स मिक्स होते हैं, वो भी एक प्रकार का सॉल्यूशन है। तो आपके पास शर्करा सी ट्वेल्व है, H twenty two O eleven, ये आपका एक कंपाउंड है, मॉलिक्यूल है, ठीक है, तो ये प्योर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। Refining of petroleum is carried out using which one of the following techniques. तो वही उनके बीपी में माइनर सा डिफरेंस होता है, थोड़ा ज्यादा डिफरेंस अपन मान सकते हैं, तो इसके लिए आप फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन इसके लिए काम में लिया जा सकता है। बीपी डिफरेंस की वजह से ये काम होता है, ठीक है।
Which one of the following is a chemical changes. Chemical changes यहाँ पे देखना है तो शुगर का वाटर में डिसोल्व होना ये आपका प्रकार का फिजिकल चेंजेस है। जैसे आइस का मेल्टिंग होना मतलब कि वाटर बनाना, ये भी फिजिकल चेंजेस। जब तक केमिकल फॉर्मूला नहीं बदलेगा तब तक वो फिजिकल चेंजेस ही होगा। तो शुगर का इसमें डिजोल्व होने पर भी शुगर का फॉर्मूला वही रहेगा, C twelve H twenty two O eleven. यहाँ पे अगर बर्फ मेल्ट हो रही है तो आइस का फॉर्मूला यही रहेगा एच टू ओ, और वाटर का फॉर्मूला भी एच टू ओ ही रहेगा। क्रिस्टलन, तो जैसे एक प्रकार से ये मान लो ना, कोई भी जैसे वाटर ही है वो क्रिस्टलाइजेशन हो गया, सॉलिड फॉर्म में आ गया तो फॉर्मूला नहीं चेंज होगा। जबकि मिल्क टर्न्स सॉर, यहाँ पर एक केमिकल चेंजेस हो जाएगा। Clear? Next, which one of the following is correct molecular formula of ammonium carbonate. तो आपको पता है अमोनियम की जो वैलेंसी होती है वो प्लस होती है, हालांकि इसमें वैलेंसी भी दे रखी है, ये काफी सिंपल कर दिया है इस क्वेश्चन को। कार्बोनेट की वैलेंसी यहाँ दे रखी है और एक आयनिक कंपाउंड बनता है तो क्या होता है कि चार्ज क्रॉस हो जाते हैं, तो चार्ज क्रॉस कर देना है। पॉली एटॉमिक एनायन हो तो उसको स्मॉल ब्रैकेट में, अगर मोर देन वन हो तो, तो अमोनियम कार्बोनेट का ये फॉर्मूला हो जाएगा फर्स्ट, सिंपल सा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ पे अपन बात करने वाले which one of the following is a covalent compound, आपको यहाँ पे देखना है। तो कैल्शियम ऑक्साइड ये आपका एक आयनिक कंपाउंड होता है। सोडियम नाइट्राइड हालाइन ये आपका कैसा होता है, एक आयनिक कंपाउंड होता है। जिंक सल्फाइड ये आपका एक आयनिक कंपाउंड होता है। सिलिकॉन कार्बाइड एसआईसी, देखो एसआईसी सिलिकॉन कार्बाइड ये एक कोवेलेंट मॉलिक्यूल है और इसकी जो स्ट्रक्चर होती है एज ए डायमंड होती है, इसलिए इसको आर्टिफिशियल डायमंड भी बोला जाता है। इसको सिलिकॉन कार्बाइड बोल सकते हो आप, कार्बोरेंडम बोल सकते हो, या आर्टिफिशियल डायमंड भी इसको बोला जा सकता है। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड, ये कोवेलेंट है। The mass number of argon is 40। Argon का जो मास नंबर होता है वो 40 दे दिया। आर्गन का मास नंबर मतलब ए, ए आपका कितना है 40, और ए आपका क्या होता है पी प्लस एन। तो प्रोटॉन तो उतने ही होंगे 18, जितना जेड उतने प्रोटॉन, तो 18 है तो 22 तो इसमें आ जाएंगे न्यूट्रॉन, 18 इसमें आ जाएंगे प्रोटॉन, और न्यूट्रल है तो 18 ही इसमें हो जाएंगे इलेक्ट्रॉन। तो फर्स्ट कह रहा है प्रोटॉन नहीं, ये तो गलत हो गया। आर्गन में न्यूट्रॉन नहीं, 22 होंगे न्यूट्रॉन। आर्गन में इलेक्ट्रॉनों की संख्या 18 है, ये बात सही है। और sum of number of protons and electrons is argon is 14 नहीं, वो तो 36 होगा इन दोनों का सम, ठीक है। तो आपका थर्ड आंसर रहेगा। Next, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। Which one of the following is correct order of the valencies element. तो देखो नियॉन होता है, नियॉन की वैलेंसी 0 होती है, सिलिकॉन की वैलेंसी 4 होती है, नाइट्रोजन की वैलेंसी 3 होगी और मैग्नीशियम की वैलेंसी 2 हो जाएगी। ठीक है, वैसे देखा था तो ये 0, ये प्लस माइनस 4, तो जनरली प्लस 4 हो जाती है, माइनस 3 अगर इलेक्ट्रोवैलेंसी के फॉर्म में बात करें, या कोवेलेंट अगर बनाना चाहते हैं वैलेंसी तो 4, इसकी 3 और इसकी 2, तो आपका 0 2 फिर आ जाएगी 3 और ये आ जाएगी 4, तो फर्स्ट आंसर ही आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट,
नेक्स्ट देखिएगा, हाँ जी, इसमें क्वेश्चन क्या है कि the frequency of an alternating current is 3 hertz. एक अल्टरनेटिंग करंट है जिसकी फ्रीक्वेंसी 3 हर्ट्ज है, इट इंप्लाइज दैट, इससे क्या पता लगता है, इससे क्या प्रूव होता है? तो सिंपल बात है, देखो इसकी फ्रीक्वेंसी अगर आपको दे रखा है 3 हर्ट्ज, इसका मतलब है three cycles, 3 cycles per second, 3 cycle per second, simple है। तो इसमें कोई खास बात है, there are 6 cycles per second, 3 cycle per second, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सेकंड। ठीक है सब, बढ़ते हैं नेक्स्ट। देखो, which of the following correctly represent the SI unit of resistivity? Resistivity. तो इसमें चार टर्म्स आपकी होती हैं, एक रेजिस्टेंस होता है, एक कंडक्टेंस होता है, एक आपकी रेजिस्टिविटी होती है, एक होता है कंडक्टिविटी। जैसा कि आप जानते हैं G is equal to 1 upon R होता है और रो या सिग्मा इज इक्वल टू क्या होता है 1 अपॉन 1 अपॉन रो। आपसे पूछा है जस्ट रेजिस्टिविटी, तो जैसा कि आप जानते हैं रेजिस्टेंस R इक्वल टू होता है rho L by A. R resistance है, L लेंथ ऑफ वायर है, ए इसका क्रॉस सेक्शन एरिया होता है। तो इससे अपन फाइंड करते हैं रो, रो हो जाएगा आपका आर ए अपॉन एल। तो unit of R ohm, unit of area metre square, unit of length metre, metre cancel by this, तो ओम इंटू मीटर, ये इसका आंसर आपका हो जाएगा, ohm into metre, that is fourth answer. Okay, हाँ जी, अगला क्वेश्चन है, what is the current required to light a 60 watt incandescent bulb in a domestic supply of 240 volt? 240 volt की घरेलू सप्लाई में 60 वाट के एक ताप दीप्त बल्ब को आलोकित करने के लिए, प्रकाशित करने के लिए कितनी विद्युत धारा की आवश्यकता होगी? तो जैसा कि आप इसमें जानते हैं कि कोई भी आपके पास इलेक्ट्रिक बल्ब होता है, उसको अपन जब ग्लो करवाते हैं तो उससे अपन सप्लाई जोड़ते हैं और उस सप्लाई के आधार पे जो उसका पावर P होता है that is V into I या I square into R या होता है V square by R.
जिसमें P है पावर ऑफ बल्ब, V है अप्लाइड सप्लाइड जो पोटेंशियल है या वोल्टेज है, और I है electric current passing through the electric wire of bulb. तो अब चूंकि हमारे पास यहाँ पे क्या है, पोटेंशियल भी हमारे पास है, इलेक्ट्रिक करंट आपसे पूछी जा रही है, ये आपको फाइंड करनी है, और पावर इसकी आपको दे रखी है, तो क्यों ना अपन इसी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लें। तो हमारे पास I का वैल्यू कितना हो जाएगा, P upon V। Power हमारे पास कितनी है साहब, 60, और ये है 240, और इसको अपन इससे उड़ा दें तो ये हो गया सिक्स बाई सिक्स और ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर को अपन सिक्स से करेंगे कट तो वन अपॉन फोर, और इसको भी अगर मान लीजिए अपन सॉल्व करें तो इसको 2.5 से मल्टीप्लाई करें, 2.5 से डिवाइड करें तो हो गया 10, तो 2.5 अपॉन 10 that means 0.25, और वैसे भी वन अपॉन फोर कितना 0.25 होता है, तो इसका सही आंसर जाएगा सेकंड। बढ़े आगे आओ साहब। हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी विद्युत वाही सीधे तार द्वारा तार के बाहर किसी बिंदु पे उत्पन्न होने वाला मैग्नेटिक फील्ड। तो ये बायो सावर्ट जो लॉ होता है उसका एक सिंपल एप्लीकेशन है, और बायो सावर्ट लॉ के अकॉर्डिंग अपन पढ़ते हैं किसी वायर के ठीक बाहर, कोई हमारे पास एक वायर है उसके बाहर अपन बी निकालते हैं तो वो होता है mu naught I upon two pi R. तो ये जो बी है किस पे डिपेंड कर रहा है, करंट के प्रोपोर्शनल है, और जो डिस्टेंस है उसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो क्वेश्चन का आंसर देखिएगा, inversely on the distance from it, बिल्कुल ये आंसर आपका ठीक है, इनवर्सली है तो ये आंसर ठीक कर देंगे। दूरी के, अच्छा directly on the distance, directly तो नहीं है साहब, inversely at short distance and directly at large distance from it, इसके बाहर के बिंदुओं पे तो एक ही रूल है, inversely proportional to the distance, इसमें कोई विशेष नहीं होता है साहब। ओके, तो इसका आंसर आपका यही चला जाएगा। नेक्स्ट देखो साहब, इसमें है what is the dimension of gravitational constant, G का डायमेंशन। और ये तो बेहतरीन क्वेश्चन है, मल्टी रिपीटेड क्वेश्चन है, NEET में है, JEE में, हर एग्जाम्स में, डिफेंस में भी, हर एग्जाम में क्वेश्चन आपका पूछा जाता है, याद होना चाहिए बच्चे को जो भी एग्जाम देता है। तो देखिएगा जो ग्रेविटेशनल लॉ अपन पढ़ते हैं, according to law F is equal to कितना होता है, G M one into M two by R square. इससे अपन फाइंड करते हैं जी, तो कितना हुआ F into R square upon M one into M two. F तो फोर्स के डायमेंशन अपन याद रखते हैं सिंपल, कितना होता है M one L one T minus two R square, that mean L square, mass into mass, ये हो गया आपका एम टू। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये मास का वन और टू, तो इसको अपन सॉल्व करेंगे तो एम की पावर माइनस का वन, एल की पावर कितना वन और टू कितना हुआ थ्री, और टी की पावर माइनस, टी की पावर माइनस टू। तो L minus one T, sorry M minus one, L की पावर थ्री और टी माइनस टू। बिल्कुल basic multi repeated dimension question होता है जो आपको पूछा ही जाता है, इसको तो हमेशा याद रखना ही चाहिए। वन थ्री टू है, वन थ्री टू है, माइनस प्लस और माइनस, माइनस प्लस और माइनस, इस रूप में इसको आप याद रख लें। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें a ball is thrown vertically upward with a speed of 40 metre per second. A ball है उसको 40 मीटर पर सेकंड से ऊपर फेंका जा रहा है। The time taken by the ball reach the maximum height would be approximately. तो हाइट जो है मैक्सिमम होने के लिए समय कितना है, टाइम टी, तो टी आप जानते हैं कितना होता है, you by जी। तो यू हमारे पास कितना है 40, जी को अप्रोक्स मान ले अपन कितना 10, तो ये 4 सेकेंड आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ, देखो अगला है हमारे पास क्वेश्चन है, the time period of a 1 metre long pendulum approximates to. एक एक मीटर लेंथ का हमारे पास सरल लोलक है जिसका आवर्तकाल लगभग कितना है, ये हमसे पूछा जा रहा है। तो देखो किसी भी सिंपल पेंडुलम का आवर्तकाल होता है टी बराबर 2 pi root L by G, जिसमें हमको दे रखा है length of time period, length of simple pendulum 1 metre, और जी अपन जानते हैं साहब। अब एक बात ध्यान रखो हमेशा कि जो जी होता है ना साहब, जी इसका जो रूट होता है वो अप्रोक्सीमेट पाई होता है, रूट ऑफ जी है वो अप्रोक्स पाई होता है, इसलिए इस रूट जी को हम पाई से कैंसिल कर सकते हैं, और रूट ऑफ 1 कितना 1 होता है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा आपका two, two second, approx 2 second. तो इसका भी सही आंसर आपका हो जाएगा थर्ड।
हेलो बच्चों, आपका NDA का 10 अप्रैल को जो पेपर हुआ था उसके अंदर कुछ बॉटनी का पोर्शन था, तो उसको हम डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पर। तो पहला क्वेश्चन है, which of the following statement about living and non living beings are correct. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा और कौन से कथन सजीव और निर्जीव के बारे में सही है? देखो बच्चों, पहला अपने पास में एक स्टेटमेंट है, while living beings can demonstrate growth and repair, non living beings can not. ठीक है, सजीव प्राणी वृद्धि व मरम्मत प्रदर्शित कर सकता है जबकि निर्जीव प्राणी नहीं कर सकता। सिंपल सी बात है बच्चों, आप भी जानते हो कि अपने पास में कोई भी सेल को रिप्लेस करना है सेल से तो बहुत सजीवों का कैरेक्टर होता है। सजीव और निर्जीव वृद्धि जरूर कर सकते हैं, वृद्धि निर्जीव भी कर सकता है, लेकिन अपने पास में रिपेयर करना मतलब उस स्थान पर दूसरा अपने पास में वैसे ही चीजें, अ, इंट्रोड्यूस कराना, ये अपने पास में किसका कैरेक्टर है? निर्जीव का कैरेक्टर नहीं है, ये केवल और केवल हमारे पास में सजीव का कैरेक्टर है।
दूसरा आपसे कह रहा है कि while living beings demonstrate metabolism process, non living beings does not. सजीव प्राणी उपापचय प्रक्रियाएं प्रदर्शित करता है जबकि निर्जीव प्राणी नहीं करता है। तो ये बिल्कुल सही बात है बच्चों कि अपने पास में अगर हम मेटाबॉलिक रिएक्शंस की बात करें तो मेटाबॉलिक रिएक्शंस जो शरीर के अंदर रिएक्शन होती है वो लिविंग का कैरेक्टर है, अपने पास में निर्जीव का कैरेक्टर नहीं है। तो हमारे पास में बोथ ए और बी कैरेक्टर चले जाते हैं इसमें, क्योंकि नॉन लिविंग कभी भी अपने पास में मेटाबॉलिक क्रियाएं परफॉर्म नहीं करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर 72 आपको क्या कह रहा है, तो 72 क्वेश्चन के बारे में हम देखते हैं। तो 72 क्वेश्चन में देखिएगा आपको कहा गया है कि निम्नलिखित में से which one of the following plant plastid store starch oil and protein granules. ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप लवक प्लांट प्लास्टिड मंड स्टार्च तेल व प्रोटीन कणिकाओं को संग्रहित करता है। बच्चों अपने पास में जो अवर्णी लवक है ल्यूकोप्लास्ट है, वो अपने पास में इन चीजों को संग्रहित करते हैं। और हम बात करें तो अपने पास में स्टार्च को संग्रहित करने वाले को अपन एमाइलोप्लास्ट बोल देते हैं, तेल को संग्रहित करने वाले और प्रोटीन को संग्रहित करने वाले को अपन एल्यूरोप्लास्ट बोल देते हैं। एल्यूरोप्लास्ट अपने पास में ऐसे वर्णक होते हैं जो आप किसको संग्रहित करते हैं, प्रोटीन को। ठीक है, और स्टार्च को संग्रहित करने वाले अपने पास में कौन हो जाते हैं, एमाइलोप्लास्ट। तो इस तरह से ये कैटेगरी है ल्यूकोप्लास्ट की। तो आंसर आपका चला जाएगा सेकंड, जिसे आप क्या बोलोगे, ल्यूकोप्लास्ट। क्वेश्चन नंबर 73 के बारे में हम बात करते हैं। तो जर्नल अपने पास में क्वेश्चन है 73, इसमें कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा, अ, रसधानी वैक्यूल के बारे में सही नहीं है। ठीक है, which of the following statement about vacuoles is not correct. Vacuole आपको पता है कि प्लांट कोशिका में हो या जंतु कोशिका में वैक्यूल प्रेजेंट होती है। ठीक है, in plants there is larger central vacuole that may occupy 90% of total volume. बच्चों आपको पता है कि जो अपने पास में प्लांट होते हैं उनमें एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं होता है, तो जितना भी एक्सक्रीटरी मैटर है वो वैक्यूल में भरा जाता है, तो वैक्यूल उनकी बड़ी हो जाती है और 90% पार्ट को अपने पास में, अ, ऑक्यूपाई करती है। ठीक है, in plant cell vacuole provide turgidity and rigidity. ये टर्जिडिटी और रेजिडिटी जो है, स्फीतता और अपने पास में दृढ़ता जो है वो किसके द्वारा प्रदान की जाती है, वो सेल वॉल के द्वारा प्रदान की जाती है। तो ये हमारे पास में रॉन्ग हो जाएगा, सेल वॉल यहाँ पर आंसर नहीं होगा। ठीक है, तो ये इसके बाद में कह रहा है in amoeba vacuoles have role in nutrition. तो अमीबा के अंदर वैक्यूल हमारे पास में न्यूट्रिशन सबस्ट्रेटिव की तरह रोल प्ले करती है। ठीक है, गैस वैक्यूल जो होती है या फूड वैक्यूल अमीबा में बनती है, फूड वैक्यूल डाइजेशन का काम करती है।
ठीक है, vacuole are absent in animal cell. Generally ये स्टेटमेंट हम कह सकते हैं कि वैक्यूल हमारे पास में एनिमल सेल में डिसअपेयर होती है या अपने पास में अपेयर नहीं होती है, दिखाई नहीं देती है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, सेवेंटी फोर, सेवेंटी फोर हमें क्या कह रहा है, तो 74 क्वेश्चन में देखिएगा बच्चों, आपको कह रहा है in aquatic plant large air sac give them buoyancy effect, these sacs are surrounded by which one of the following type of tissue. जलीय पादपों में बड़ी वायु थैली एयर सैक उनमें उत्प्लावक प्रदान, प्रभाव प्रदान करती है। ये थैलियां निम्न में से किस ऊतक द्वारा घिरी होती है? बच्चों सिंपल सी बात करें तो जलीय पादपों में एरेनकाइमा होता है। एरेनकाइमा जो होता है वो उनको बायोन्सी प्रोवाइड करवाता है, सतह पर तैरने का कार्यक्रम कराता है। और एरेनकाइमा जो है एक तरह से मॉडिफिकेशन है पेरेनकाइमा का। ठीक है, एक लिविंग टिश्यू है, पेरेनकाइमा का मॉडिफिकेशन है, क्योंकि पेरेनकाइमा में अंतरकोशिकीय अवकाश होते हैं और उनके अंदर गैस भर जाती है। ठीक है,
75 नंबर जो क्वेश्चन है इसके अंदर पूछा है कि कौन सी एक मछली है, which one of the following belong to Pisces. Pisces एक सुपर क्लास है कॉर्डेट के अंदर अगर बात करें तो कॉर्डेट में यूरोकॉर्डेट, सेफेलोकॉर्डेट, सब फाइलम 1, सब फाइलम 2 है, फिर एक सब फाइलम थर्ड है जिसको वर्टिब्रेट बोलते हैं, उसमें डिवीजन होते हैं अगनेथा, गनेथा। तो गनेथा जिनके अंदर जबड़े होते हैं उनके अंदर दो सुपर क्लास है, पिसीज एंड टेट्रापोडा। पिसीज में मछलियां आती है जिसके अंदर लोकोमोशन के लिए फिन्स होते हैं, और टेट्रापोड जो है उसमें लोकोमोशन के लिए लिम्स होते हैं। तो पिसीज जो क्लास महा, महावर्ग है, सुपर क्लास है, तो इसका मेंबर जो है वो डॉग फिश है। ये एक फिश है, ये इसको शार्क भी कहते हैं, ये कार्टिलेजिनस फिश है और इसको स्कॉलियोडोन भी कहा जा सकता है। इसके सूंघने की ताकत काफी अच्छी होती है ना, तो ये एक फिश है। बाकी सिल्वर फिश जो है वो एक इंसेक्ट है, नॉन कॉर्डेट है ये, है ना, प्रिमिटिव विंगलेस इंसेक्ट है, तो अपनी बुक्स वगैरह के अंदर सेलुलोज वगैरह खाती है। जेली फिश जो है वो भी नॉन कॉर्डेट है, ये सिलेंट्रेट है, ये सिलेंट्रेट है, नाइडेरियंस बोलते हैं, नाइडेरियंस। पानी के अंदर मूव करती है इस तरीके से, लाइट भी एमिट करती है और इसमें स्टिंगिंग सेल नीडोब्लास्ट होती है। स्टार फिश जो है वो इकाइनोडर्मेट्स है, इकाइनोडर्मेट्स, इकाइनोडर्मेट्स है ना, शूलयुक्त शरीर होता है इसका, है ना। तो ये सेकंड, थर्ड, फोर्थ ये सभी नॉन कॉर्डेट के अंदर अलग अलग फाइलम के मेंबर हैं, लेकिन कॉर्डेट के अंदर डॉग फिश की बात करें तो ये सुपर क्लास पीसी से रिलेटेड हो गया, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा अपना 1।
76 नंबर क्वेश्चन की अपन बात करते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में 76, क्या कह रहा है 76 आपको, which one of the following group of cells Group is called amphibian of plant kingdom. आपको पता है एम्फीबियन का मतलब वो होता है जो पानी और जमीन दोनों पर रहते हैं, तो उनको अपन क्या बोल देते हैं बेटा, एम्फीबियन। तो आपको पता है कि सबसे पहले ब्रायोफाइट थे जो पानी से निकल करके जमीन में आए, लेकिन इनको निषेचन के लिए किसकी आवश्यकता होती है, पानी की आवश्यकता होती है, इसलिए ये पानी में वापस चले जाते हैं। तो bryophyte is the amphibian of plant kingdom.
77 number question देखो, which one of the following is caused by bacterial pathogen, disease से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो एड्स जो है वो वायरल हो गया, H I V human immuno virus से होने वाला डिजीज है। कोविड नाइन्टीन जो डिजीज है ये सार्स कोव टू वायरस की वजह से होता है, severe acute respiratory syndrome, corona virus second है ना, तो ये भी एक वायरल डिजीज है। ये सेक्सुअल कॉन्टेक्ट, ब्लड कॉन्टेक्ट से होता है, ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, एयरबोर्न डिजीज है। डेंगू फीवर की बात करें तो ये भी एक वायरल डिजीज है, लेकिन इसमें जो डेंगू वायरस है वो एडीज मॉस्किटो जो है उसके काटने से बॉडी के अंदर एंट्री करता है। लेकिन टाइफाइड फीवर की अगर बात करें तो ये बैक्टीरियल डिजीज के अंदर आता है, बैक्टीरिया, और ये जो है फिको ओरल रूट से होता है, फिको ओरल रूट मतलब कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर से बॉडी के अंदर एंट्री करता है। और जो बैक्टीरियल इसमें कॉजिंग एजेंट है वो है साल्मोनेला टाइफी, साल्मोनेला टाइफी। तो साल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया कंटामिनेटेड दूषित भोजन और जल से वो बॉडी के अंदर प्रवेश करता है, छोटी आंत्र को टारगेट करता है और वहां पर इसकी वजह से जो वो डिजीज कॉज होती है। ठीक है, तो बैक्टीरियल पैथोजन पूछा था तो आंसर हो जाएगा अपना फोर।
इसमें है the twinkling of a star is due to the atmospheric, किसके कारण होता है, किस कारण से तारे टिमटिमाते हैं? ये सिंपल बेसिक क्वेश्चन आपका refraction of light, refraction of light, तो इसका थर्ड आंसर आपका एग्जैक्ट हो जाएगा। हाँ जी, अगला क्वेश्चन क्या है, किसी द्रव्यमान कैपिटल एम को इसके विस्थापन के प्रति समांतर, जैसे ये मान लो कोई एक हमारे पास बॉडी है जिसका मास कितना कैपिटल एम है, तो इसके विस्थापन के प्रति समांतर, मान लो इसका विस्थापन इस तरफ हो रहा है डी, और इसके ठीक अपोजिट इसके प्रति समांतर एक प्रति समांतर बल द्वारा एक क्षैतिज समतल पर घिन द्वारा खींचा जा रहा है, उसको अपन खींच रहे हैं, तो द्रव्यमान कैपिटल एम को खींचने में कितना कार्य करना पड़ेगा? तो मैन इसमें क्या है कि फोर्स जो आपका है वो कैसा डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट है, तो ऐसी स्थिति में जो W होता है W, W is equal to F D। अब देखो D आपका राइट वर्ड है, दाईं तरफ है, F कैसा है बाईं तरफ है, तो कोण कितना 180 हो गया, तो हम लिखें इसको cos 180 डिग्री। तो cos 180 कैसा होता है, नेगेटिव होता है, इसलिए इसका आंसर आपका माइनस का F इंटू डी। तो कार्य जो इसमें है उसका साइन अपन देख रहे हैं तो किस प्रकार का आ जाएगा, नेगेटिव। ठीक है, तो आंसर इसका हो जाएगा आपका फोर्थ। सॉरी, अगला question, a 5 newton force is defined when a mass of 10 kg is accelerated with। तो आपसे पूछा कि 10 केजी मास का त्वरण कितना होगा जिससे 5 न्यूटन बल है उसको अपन डिफाइन कर सकें। तो F is equal to होता है ma। तो हमें इसमें फाइंड करना है एक्सेलरेशन, तो A is equal to हो गया आपका फोर्स बाई मास। फोर्स कितना दे रखा है हम लोगों को, 5 न्यूटन, और मास ऑफ बॉडी कितना है 10 केजी, इसका मतलब हो गया 1/2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, 1/2 या 0.5, 0.5 और एस आई सिस्टम में है तो इसका आंसर आपका हो जाएगा सेकेंड, 0.5 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। नेक्स्ट देखो, अगले में है कि a boy of mass 52 kg jumps with a horizontal velocity of 2 metre per second. एक कोई 52 केजी मास का कोई बॉय है और वो 2 मीटर पर सेकंड जंप कर रहा है किसी गाड़ी पर। देखो क्वेश्चन बहुत प्यारा है। 52 केजी द्रव्यमान का एक लड़का 3 केजी द्रव्यमान किसी एक स्थिर ठेला गाड़ी, एक कार्ट है रेस्ट में, और जिसको कि गाड़ी पर 2 मीटर पर सेकंड के हॉरिजॉन्टल स्पीड से कूदता है। ठेला गाड़ी में घर्षणहीन पहिए लगे हैं, तो ठेला गाड़ी की चाल निम्न से क्या होगी? बेसिक प्रश्न है। जैसे मान लो कि हमारे पास ये कोई ठेला गाड़ी है और जो ग्राउंड सरफेस है इनके बीच किसी प्रकार का कोई फ्रिक्शन नहीं है, म्यू कितना है इसका जीरो है। अब क्वेश्चन ये है साहब कि एक कोई मैन है जिसका मास कितना है 52 केजी और ये क्या कर रहा है 2 मीटर पर सेकेंड की स्पीड से इस पे जंप करता है। जब 2 मीटर पर सेकेंड जंप करेगा तो इसका मोमेंटम कितना है, बाहर से कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, तो जैसे ही इस पे ये जेंटली ड्रॉप होगा, इस पे आएगा अपने आप को प्लेस करेगा, तो आपको यहाँ इसका मास भी दे रखा है, इसका मास अपन स्मॉल एम मान लेते हैं, इसको मैं मान लेता हूँ कैपिटल एम। मास कितना है ठेला गाड़ी का बताइए जी, थ्री के जी, थ्री के जी की ठेला गाड़ी है। तो अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे, सामान्य सी प्रोसेस है, जितना मोमेंटम है पहले उतना ही बाद में होगा। तो इसके यहाँ ड्रॉप होने के बाद जो सिस्टम का मोमेंटम हो कितना होगा, जितना इनिशियली, इनिशियल कितना है ये 52 into two is equal to, जैसे इससे आप प्रोसेस को जोड़ेंगे तो टोटल मास यहाँ पे कितना हो जाएगा 52 प्लस 3 इंटू we.
तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो साहब देखो 52 इंटू टू हो गया आपका कितना, 104 इज इक्वल टू ये हो गया 55 इंटू we, और इससे अपन सॉल्व करें तो v is equal to आपका है 104 अपॉन 55। अगर ये होता है 52 तो अप्रोक्स कितना होता है 2, थोड़ा सा कैसा है 52 से लार्ज है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा 2 से थोड़ा सा कम। तो आप देखिए 2 से थोड़ा सा कम कौन सा है, सेकंड आंसर आप कर सकते हैं बिल्कुल इजीली। तो इसका बिल्कुल प्रॉपर आंसर आपका है सेकंड। नेक्स्ट देखो अगला क्वेश्चन आपसे कहा है the energy possessed by a body due to its change in position और शेप इज कॉल्ड। किसी भी बॉडी की अपने ओरिएंटेशन, अपनी पोजीशन के कारण या उसकी शेप के कारण जो एनर्जी होती है उसको हम लोग कहते हैं पोटेंशियल एनर्जी। बिल्कुल एक सिंपल डेफिनेशन ऑपरेशन था जिसको आप टिक कर सकते हैं आंसर के रूप में सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसमें है a sound wave has a frequency of 1 kilohertz and wavelength 50 centimetre, how long will it take to travel 1 kilometre. ये कह रहा है एक कोई साउंड वेव है, इसकी फ्रीक्वेंसी ये है, इतना इसका लैम्डा है, तो 1 किलोमीटर की डिस्टेंस को ट्रेवल करने में कितना समय लगेगा। तो समय टाइम आपको पूछा है, टाइम होता है साहब distance of speed, distance upon speed. Distance आपको दे रखी है तो डिस्टेंस कितना है साहब 1 kilometre, 1 kilometre. Velocity of wave वो है कितनी, v equal to n lambda, v is equal to m lambda. तो 1000 अपॉन n यहाँ पे फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी हमें दे रखा है कितना 1 किलो हर्ट्ज, 1 किलो हर्ट्ज, तो इसको भी करते हैं 1 किलो हर्ट्ज, तो 1000 इंटू लैम्डा है 50 सेंटीमीटर यानी 1 बाई टू मीटर, तो 1000 कैंसिल बाई 1000, तो 2 चला गया आपका ऊपर, तो इसका आंसर आपका है 2 सेकेंड। तो हम आंसर के रूप में इसको टिक कर सकते हैं फोर्थ। तो एक शानदार क्वेश्चन।
फिर आता है for an element with atomic number 35 which one of following will be correct number of electron in its valence shell based Bohr model. तो बोर मॉडल में तो क्या होता है, सिंगल इलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज पे अप्लाई होता है, तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट आ जाएगा। Next, which one of the following is not an example of redox reaction. कौन सा है जो रेडॉक्स रिएक्शन का एग्जांपल नहीं है, तो ये रहा इलेक्ट्रो हाइड्रोलाइसिस। देखो एल्यूमिनियम प्लस थ्री में है, यहाँ पे भी प्लस थ्री में है, ऑक्सीजन हर जगह माइनस दो में है, हाइड्रोजन प्लस वन में है, हाइड्रोजन इधर भी प्लस वन में है, क्लोरीन माइनस में, ये भी माइनस में, कोई ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज ही नहीं हो रही है। तो आपका कौन सा आंसर हो जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट, Which one of the following allotropes of carbon is isomorph, uh, isomorphous with crystalline silicon? तो डायमंड हो गया, अभी थोड़ी देर पहले बताया था ना, ये मान लो एक ही पैटर्न पे क्वेश्चन हो गए ये दोनों। तो डायमंड की जैसी स्ट्रक्चर होती है सिलिकॉन कार्बाइड की भी वैसी ही स्ट्रक्चर होती है। नेक्स्ट, हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन आपकी कैसी होती है? कलरलेस गैस होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं और उसमें पूछा है which one of the following is not a pigment. निम्न में से कौन सा वर्णक नहीं है? वर्णक का मतलब सीधी सी बात है जो कलरफुल नहीं है, तो हम कलरफुल नहीं है इसके बारे में अपने पास में बात कर रहे हैं। तो जिंक ऑक्साइड जो है बेटा अपने पास में जिंक का ऑक्साइड होता है और ये सफेद कलर का होता है। फिर दूसरा हम चौक की बात करें तो चौक आप जानते हो नॉर्मल होता है, ये भी अपने पास में क्या है, एक सफेद कलर की स्ट्रक्चर है। व्हाइट लेड में आपको डायरेक्ट ही दे रखा है कि सफेद शीशा, तो ये अपने पास में क्या हो जाएगा, व्हाइट कलर का हो जाएगा। अब बात आती है सिलिका की, तो सिलिका जो है बेटा अपने पास में वो एक ट्रांसपेरेंट स्ट्रक्चर है, वो अपने पास में पारदर्शी स्ट्रक्चर है जिससे अपने पास में कांच वगैरह बनते हैं, फिर उनमें एक्स्ट्रा वर्णक बाहर से डाले जाते हैं। तो सिलिका खुद अपने आप में कोई एक पिगमेंट नहीं है और ये हमारे पास में क्या हो जाएगा, नॉन पिगमेंटेड हो जाएगा। और हम, अ, डायटम्स से भी इसको लिंक कर सकते हैं कि डायटम्स की सेल वॉल में सिलिका पाया जाता है तो वो पिगमेंट कलर नहीं देता है, तो हमारे पास में यहाँ पर कोई कलरफुल स्ट्रक्चर नहीं है ये, तो आंसर अपने पास चला जाएगा 4। ओके बेटा, 89 क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, which one of the following statement about fertilizer is not correct. Fertilizer मतलब जैव उर्वरक या अपने पास में जनरली उर्वरक के संबंध में पूछा है कि कौन सा नॉट करेक्ट है। Urea is the phosphorus containing fertilizer, urea phosphorus युक्त उर्वरक है। नहीं बच्चों, यूरिया जो है वो अपने पास में फास्फोरस युक्त नहीं है, उसमें अपने पास में ज्यादातर अमाउंट किसका होता है, नाइट्रोजन का होता है। तो ये नाइट्रोजन युक्त अपने पास में है, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। Application to fertilizer to the soil increase fertility of the soil, मृदा में उर्वरक के प्रयोग से मृदा की उर्वरकता बढ़ जाती है। जनरली ये बात सही है कि हम उर्वरक इसलिए यूज में लेते हैं ताकि मृदा की उर्वरकता इंक्रीज हो जाए। ठीक है, urea can be prepared by action of ammonia and carbon dioxide under high pressure and at high temperature. आपने हैबर प्रोसेस के बारे में जानते हो जिससे यूरिया का फॉर्मेशन होता है। सी ओ एन एच अपने पास में जो है यूरिया, इसका फॉर्मेशन उसमें होता है, तो ये हमारे पास में हो जाएगा। क्लियर है बेटा। आगे है यूरिया में अन्य उर्वरक की अपेक्षा अधिक नाइट्रोजन होता है, ये हमने बताया था। आप गांव में भी अपने पास में खेत में यूरिया डालते हैं तो 46% उसके अंदर क्या होता है, नाइट्रोजन होता है। क्लियर है, तो answer will be 4।
Which one of the following statement is not correct? यहाँ पे देखिएगा नॉट, Most carbon compounds are good conductors of electricity, तो यही हो गई फॉल्स स्टेटमेंट, क्योंकि ऑलमोस्ट इसके तो इंसुलेटर होते हैं, ग्रेफाइट ग्रेफाइट होता है जो कंडक्टर होता है, ठीक है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। Which one of the following reaction is an example of decomposition reaction? तो ये रहा, एक कंपाउंड है मोर देन वन में टूट रहा है, तो ये आपका किसका एग्जांपल है? डिकम्पोजिशन का एग्जांपल है। तो ये आपका NDA का पेपर था, और पेपर को एनालाइज अगर ओवरऑल देखा जाए तो काफी NEET या JEE के कंपैरिजन में काफी सिंपल पेपर होता है। इसका मतलब अगर थोड़ा सा केयरफुली अपन रीड करते हैं, देखा जाए तो ये मोस्टली तो टेंथ स्टैंडर्ड का क्वेश्चन रहा है इसमें, ठीक है, कोई थोड़ा बहुत अपर लेवल का मान सकते हैं टेंथ स्टैंडर्ड से, बाकी NEET और JEE के कंपैरिजन में काफी हल्का पेपर है। तो I hope अगर इसके लिए आप अच्छे से तैयारी करते हो तो काफी आसानी से NDA को क्रैक किया जा सकता है। और CLC इसी थीम के ऊपर अब काम करने वाली है DEFENCE ACADEMY के थ्रू, तो आप जुड़िए ज्यादा से ज्यादा CLC के साथ। ओके, thank you, जय CLC.
92 नंबर क्वेश्चन देखें, Which one of the following, uh, is the mechanism of action of oral contraceptive pill? Oral contraceptive pills होती हैं, oral contraceptive pills की अगर बात करें तो इसमें एस्ट्रोजन, प्रोजेस्ट्रॉन या दोनों का रेशियो होता है, और ये बॉडी के अंदर लेने के बाद में जो है इसकी वजह से ओवुलेशन जो है वो अफेक्टेड होता है, सर्वाइकल म्यूकस की थिकनेस बढ़ जाती है जिससे स्पर्म का अपवर्ड ट्रांसपोर्ट जो होता है वो भी इनहिबिट होता है, एंडोमेट्रियम जो है उसके अंदर ऐसे बदलाव आते हैं जिससे वो आरोपण इम्प्लांटेशन के लायक नहीं रहती है ना। इसके अलावा ल्यूटियल जो फेज होती है मेंस्ट्रुअल साइकिल की उस पर भी इफेक्ट पड़ता है। तो इसमें उसी ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव की मोड ऑफ एक्शन के रिगार्डिंग ये क्वेश्चन था, कैसे वो वर्क कर रहा है। तो दे किल द एग नहीं, एग को किल करने जैसा कोई ऐसा मैकेनिज्म है ही नहीं, वो तो ओवुलेशन के बाद में चौबीस घंटे तक अगर फर्टिलाइज नहीं होता तो बाद में अपने आप ही उसकी डेथ हो जाती है। स्पर्म को किल करने से भी ये रिलेटेड नहीं है, कुछ केमिकल मेथड जरूर है जिसके अंदर कुछ क्रीम, फॉर्म, जेलीज वगैरह होती है जो वेजाइना में कोइटस से पहले जो है बैरियर मेथड जैसे ये diaphragm, cervical cap, vault cap के साथ लगाई जाती है, वो जरूर गैमेटोटॉक्सिक होती है, स्पर्म को मार सकती है, लेकिन पिल्स का ऐसा मोड ऑफ एक्शन नहीं है कि जो स्पर्म को किल करे। इसके अलावा आ, कुछ आईयूडी जो है उनका भी ऐसा मोड ऑफ एक्शन हो सकता है, लेकिन कॉन्ट्रासेप्टिव पिल जो है वो ऐसा नहीं करती है। दे किल द जाइगोट नहीं, जाइगोट को भी मारने का जो मोड ऑफ एक्शन है वो पिल्स का नहीं है। जो आपको मैंने बताया था, ओवुलेशन को रोकना, सर्वाइकल म्यूकस की थिकनेस को बढ़ाना, इम्प्लांटेशन की साइट जो है उसको इस तरीके से उसमें बदलाव लाना कि निषेचित जो एग है, एम्ब्रियो जो है, उसका जो आरोपण है वो अफेक्टेड होता है ना। तो they inhibit the release of egg, मतलब ये किसको टारगेट कर रहा है, ओवुलेशन।
इसमें जो ओवुलेशन की जो प्रोसेस है वो अफेक्टेड होती है ना। तो आंसर हो जाएगा अपना इसके अंदर कौन सा, फोर।
क्वेश्चन नंबर 93 हमें क्या कह रहा है, 93 सिंपल सा कह रहा है कि निम्न में से किस पादप में पुष्प एकलिंगी होते हैं, which one of the following plants has unisexual flower. अगर हम बात करें कि भाई यूनिसेक्सुअल फ्लावर की, तो यूनिसेक्सुअल फ्लावर हमारे पास में पपीता में प्रेजेंट होता है बेटा, और यूनिसेक्सुअल फ्लावर वो होते हैं जिनमें या तो मेल होता है फ्लावर में या फिर अपने पास में फीमेल होता है। तो जिनमें मेल और फीमेल अलग-अलग प्लांट, अ, फ्लावर पे हो तो उसको अपन यूनिसेक्सुअल फ्लावर बोलते हैं, और पपीता के फ्लावर होते हैं यूनिसेक्सुअल होते हैं। एबेस्कस गुड़हल, ठीक है, और मस्टर्ड सरसों और सनफ्लावर, इनके बाइसेक्सुअल फ्लावर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में आता है क्वेश्चन नंबर 94, हमें क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 94 कह रहा है a cell is unable to synthesis of lipid, which of its cell organelle might be defective. ठीक है कि भाई अपने पास में एक कोशिका लिपिड संश्लेषण करने में असमर्थ है, तो निम्न में से कौन सा अंग त्रुटिपूर्ण हो सकता है। ये स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात कर रहा है बेटा, ठीक है। लिपिड संश्लेषण करने में, अ, जो असमर्थ सेल है, तो, अ, लिपिड का संश्लेषण जो होता है वो किसके द्वारा होता है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा होता है। आपको पता है कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होती है वो हमारे पास में किसका संश्लेषण करती है बच्चों, प्रोटीन का, और स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो अपने पास में किसका संश्लेषण करती है, अ, किसका संश्लेषण करती है, लिपिड का। तो लिपिड का संश्लेषण गोल्जी बॉडी से नहीं होता है, ठीक है, और अपने पास में लाइसोसोम से नहीं होता है, और माइटोकॉन्ड्रिया से नहीं होता है। तो एक कोशिका जो लिपिड के संश्लेषण करने में असमर्थ है उसका निम्नलिखित में से कौन सा कोशिकांग प्रा-, अ, त्रुटिपूर्ण हो सकता है, मतलब कोशिका में कौन सा कोशिकांग जो है वो कार्य नहीं कर रहा, उसकी वजह से लिपिड का संश्लेषण नहीं हो रहा। तो सीधी सी बात है, स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम उसके अंदर काम नहीं कर रहे। गोल्जी बॉडी है ग्लाइकोलिपिड और ग्लाइकोप्रोटीन का सिंथेसिस करती है बेटा, जो कि कार्बोहाइड्रेट है। तो इस तरह से हमारे पास में, अ, ये आपके NDA के जो क्वेश्चन थे वो कंप्लीट हुए बॉटनी के, ठीक है, ओके।
नेक्स्ट देखो, इसमें हमसे पूछा है साहब, all object experience a buoyancy when they are immersed in a fluid. जब भी हम किसी बॉडी को किसी फ्लूइड के अंदर तरल में डुबोते हैं तो एक बायोन्सी फील होती है। तो बायोन्सी फोर्स है क्या? एक अपवर्ड फोर्स होता है, एक अपवर्ड अधोमुखी बल कहलाता है या ऊपरीमुखी कहलाता है। तो सीधा सा है एन अपवर्ड फोर्स, एक ऊपरी मुखी बल कहलाता है, एम डैश इंटू जी के बराबर। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा थर्ड।
नेक्स्ट देखो, इसमें हमसे पूछा है according to the Fleming's right hand rule, if the forefinger indicates the direction of magnetic field and thumb shows the direction of motion of conductor, then the stretched middle finger will predict the direction of. तो ये किसको शो करेगी? तो जैसा कि आप जानते हैं जो फ्लेमिंग के दो रूल हुआ करते हैं, फ्लेमिंग के दो रूल हैं। सिंपल अगर आप चेक करें इसमें तो देखो फ्लेमिंग के आपके दो रूल हैं। कौन कौन से रूल हैं? एक है, है लेफ्ट हैंड का, एक कौन सा आपका राइट हैंड का। बेसिक इसको आप याद कर सकते हैं। फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड जिसको हिंदी में कहते हैं बाएं हाथ का नियम, दूसरा कौन सा दाएं हाथ का नियम। तो बाएं से बल और दाएं में दाएं से धारा, बाएं से तो बल और दाएं में दाएं से धारा। अब रूल बल का कौन सा है? बाएं हाथ का नियम है, जिसमें हम याद करते हैं इसमें तो F B I, F B I, thumb force की तरफ, सेकंड जो आपकी जो इसको प्रथम अंगुली कहते हैं, फोर फिंगर अपन कहते हैं, ये हमेशा किसको शो करती है बताइए? फर्स्ट थंब तो किसको? फोर्स को। फर्स्ट फिंगर किसको करेगी? मैग्नेटिक फील्ड को। तो थर्ड जो आपकी मिडिल फिंगर है, मध्यमा जिसको अपन कहते हैं, वो इलेक्ट्रिक करंट को प्रदर्शित करती है। यहां इसको अपन अरेंज करते हैं और हमें डायरेक्शन किसकी चाहिए होती है? फोर्स की। यहां उल्टा है, यहां इसको भी अपन फोर्स एफ बी आई के रूप में ट्रीट कर सकते हैं, परंतु यहां थंब को अपन मोशन ऑफ कंडक्टर के अलोंग लेते हैं, यानी अगर हमारा अंगूठा चालक की गति दिशा में हो और फर्स्ट जो फिंगर है ये मैग्नेटिक फील्ड की तरफ हो, तो उस स्थिति में जो आपकी मिडिल फिंगर है वो किसको शो करेगी? वो इंड्यूस्ड करंट को शो करेगी। इंड्यूस्ड करंट, इसका मतलब आपका सही आंसर है थर्ड। ठीक है, तो बिल्कुल एक थ्योरेटिकल प्रश्न है, अगेन आप चेक कर सकते हैं। एफ बी आई, यह है V B I, V B और आई, पर आई कौन सी है? इंड्यूस्ड करंट है, ये आपकी प्रेरित धारा की दिशा को रिप्रेजेंट करेगा। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा थर्ड। ये भी एक अगला जो बेहतरीन क्वेश्चन है, Two resistors R1 and R2 are arranged in a parallel combination in an electrical closed circuit and made of the same material. तो हमारे पास वायर है R1 R2, दोनों सेम मटेरियल के हैं, सेम थिकनेस मतलब उनका क्रॉस सेक्शन एरिया आपका सेम है। If the length of R2 is twice the length of R1, then the total resistance R satisfies. एक बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है ये, देखो ऐसे क्वेश्चन NEET में भी पूछे जाते हैं, NEET के अंदर भी ऐसा क्वेश्चन है नहीं। तो अभी तक के जितने क्वेश्चन हैं उनमें ये सबसे प्यारा क्वेश्चन मुझे लगा, सबसे बेहतरीन क्वेश्चन लगा। तो आप देखिए यहाँ क्वेश्चन क्या है, देखो कि हमारे पास ये कोई एक वायर है, ठीक है, दूसरा एक वायर और है, दोनों को हमने जोड़ा हुआ है पैरेलल ऐसे। इसका रेजिस्टेंस है R1, इसका रेजिस्टेंस है R2, दोनों सेम मीटर के हैं। इसकी रेजिस्टिविटी है साहब रो, इसकी भी रेजिस्टिविटी कितनी है रो, इसकी लेंथ है कितना यहां से यहां L, और इसकी लेंथ कितना है 2L। इसका क्रॉस सेक्शन एरिया कितना है, थिकनेस सेम, इसकी भी कितनी है A। अब ये दो रेजिस्टेंस R1 R2 है। आपसे बोला गया है दोनों की लेंथ आपकी डिफरेंट है, तो पहले अपन एक कंपैरिजन कर लेते हैं। R is equal to होता है रो L बाई A। यदि इसको मैं R1 assume कर लूं तो R2 हमारे पास कितना है रो, लेंथ कितना 2L by A, तो इसको अपन ये कर सकते हैं ना 2R1, R2 just R1 का डबल है, ये आप इजीली कर सकते हो। अब सुनो, हमें फाइंड करना है इसका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, तो R equivalent parallel combination हुआ कितना करता है R1 into R two upon R one plus R two. तो हमारे पास देखो R1 तो मैं इसको R1 लिख रहा हूं, पर R2 कितना है 2R1, R2 है 2R1, फिर R1 plus 2R1 यानी 3R1, R1 से इसको उड़ा देते हैं तो 2R1 is equal to हो गया 3R equivalent, R equivalent आपको दे रखा है R, तो R is equal to हुआ 2 बाई थ्री आर वन, और इससे सॉल्व करने पे हमारे पास वैल्यू आ रही है two R one is equal to three R, या three R is equal to two R one, three R is equal to two R one, three R is equal to two R one. तो फर्स्ट इसका आंसर आपका सही जाएगा, ठीक है। तो बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपका ये रहा। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी के एक अवतल लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन क्या होगा जब लेंस से 5 सेंटीमीटर की दूरी पर इमेज बनता है। तो इसमें मैग्निफिकेशन जो आवर्धन हम लोग पढ़ते हैं, तो आवर्धन तो जैसे एक तो आपका दर्पण का होता है, एक किसका होता है लेंस का, दोनों के फिक्स फॉर्मूले होते हैं। जैसे देखो आप जानते हैं दर्पण और लेंस में मोटे तौर पे जो आपका एक डिफरेंस आता है, तो एक तो हम पढ़ते हैं मिरर, है ना, और दूसरा होता है लेंस। तो आपने पढ़ा होगा दर्पण सूत्र और लेंस सूत्र, मिरर फॉर्मूला और लेंस फॉर्मूला। तो दर्पण जैसे इसको अपन कहते हैं दर्पण सूत्र, दर्पण ये होता है आपका कौन सा लेंस। तो दोनों के फॉर्मूले आपके डिफाइंड होते हैं। मिरर सूत्र में अपन कैसे पढ़ते हैं, one upon V plus one upon U is equal to one by F. Lens वाले में क्या है, वन अपॉन वी माइनस का one upon U is equal to one upon F. Difference किसका, ये प्लस का और माइनस का है। दर्पण, दर्पण में पैसे पॉजिटिव आएगा, लेंस में नेस से आएगा नेगेटिव, ये आपको ध्यान होना ही चाहिए। उसके बाद जो इसका मैग्निफिकेशन है, तो मैग्निफिकेशन जो आप पढ़ते हैं m is equal to V by U, यहां पर भी ये फॉर्मूला आपका v upon you ही है, पर एक डिफरेंस है बेसिकली। यहाँ मिरर में दर्पण में पैसे पॉजिटिव था, यहाँ नेगेटिव था, जस्ट इसका उल्टा ये प्लस है, तो यहाँ आपका फॉर्मूला आएगा माइनस का, और ये कैसा होता है आपका प्लस का।
अब इसकी और फॉर्मूले भी आप ध्यान रखो, जैसे इसकी फोकस डिस्टेंस है ना, फोकस लेंथ, इसकी जो टर्म्स में भी इसके फॉर्मूले होते हैं और बिल्कुल फिक्स फॉर्मूले होते हैं साहब। अगर ये फॉर्मूले याद हो तो इजीली एक क्वेश्चन आपका हमेशा आता है यहाँ से, जिसको आप सॉल्व कर सकते हो। कैसा क्वेश्चन है, कैसा इसका देखो वैल्यू है, उसको आप देखें। तो हमारे पास स्मॉल एम था, माइनस का वी अपॉन यू था, ये है एफ अपॉन एफ। तो अगर आप इसको यूज करते हैं माइनस वी के टर्म्स में तो जस्ट माइनस का वी, और यू की टर्म्स में तो यहाँ माइनस का यू आप लगा सकते हैं। सिमिलरली इसमें भी आप देखें तो लेंस का भी माइनस का वी होता है, परंतु जब यू की टर्म्स में लिखते हैं तो एक हल्का सा डिफरेंस, जो कि अपन मैथमेटिक्स से याद करते हैं तो ये आपके फॉर्मूले फिक्स बन जाते हैं। ये आपकी रही बात। अब इस क्वेश्चन में देखो क्या लिखा हुआ है कि 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी के अवतल लेंस, हमारे पास एक अवतल लेंस है 10 सेंटीमीटर का, और अवतल लेंस की फोकस दूरी होती है नेगेटिव, तो एफ तो नेगेटिव है साहब। दूसरा, और इससे बनने वाली इमेज सारी आप जानते हैं, किसी भी रियल ऑब्जेक्ट को अपन प्लेस करते हैं किसी कॉनकेव लेंस के सामने तो इमेज सारी इसके सामने बनती है, तो इसका वी भी कैसा है, माइनस का है। तो सबसे पहला जो काम इसका है कि इसमें कौन कौन दे रखे हैं अपने को, एफ जो है माइनस का 10 सेंटीमीटर, और ये जो इमेज जहां बन रही है लेंस के सामने बनती है, इसलिए इसका वैल्यू भी कितना है, 5 सेंटीमीटर ऐसा। तो हमारे पास एफ और वी है। अब एफ और वी है तो एफ और वी के रूप में लेंस के लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या देखो, ये रहा एफ माइनस का v upon F. Value put करो, माइनस का 10, फिर माइनस इंटू माइनस तो प्लस हो गया, तो माइनस का 10 प्लस 5, तो ये आप, आपके सामने है माइनस का 5 अपॉन 10 अपॉन माइनस का 10। देखो वैल्यू पुट कर दें अपन इसकी तो ठीक रहेगा। M is equal to F है माइनस का 10, फिर माइनस इंटू माइनस का 5 अपॉन माइनस 10, तो माइनस माइनस प्लस तो हो गया माइनस का 5 अपॉन माइनस का 10, माइनस से minus cancel, 5 upon 10 that mean 0.5, तो 0.5 इसका प्रॉपर मैग्निफिकेशन हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट देखो अगले में है दो केजी द्रव्यमान और इस तरह के डायमेंशन के एक लकड़ी के डिब्बे को एक मेज पर रखा हुआ है, जिसके पृष्ठ पर 30 सेंटीमीटर और 10 सेंटीमीटर साइड है वो टच कर रही है। तो आपसे पूछा कि प्रेशर कितना है, तो प्रेशर जो होता है वो अपन लिखें pressure is equal to force by area. यहाँ फोर्स तो कितना है, मास एमजी के वेट के इक्वल है, एरिया जो सरफेस टच कर रही है उसका अपन यूज कर लेंगे, तो एरिया को एक बार यही लिख रहा हूं। हाँ जी, अब देखिए मास हमारे पास कितना है 2 केजी, तो 2 इंटू कर दूं अप्रोक्स 10, अपॉन एरिया। एरिया कितना है, जो अपन ये साइड, जैसे मान लो बॉडी है, वो बॉडी का कौन सा हिस्सा टच कर रहा है टेबल को, तो उसका एरिया हमको यूज करना होता है। तो इसकी डायमेंशन दे रखी है जो टच कर रखी होती है 30 और 10, तो इसको अपन मल्टीप्लाई करें ना तो 30 इंटू टेन, पर ये सारा सीजीएस में है तो इसको बदलें अपन सेंटीमीटर से मीटर, इसको बदलें सेंटीमीटर से मीटर, तो 10 की पावर माइनस का 4। अब इसको अपन सॉल्व कर सकते हैं, तो ये इससे कैंसिल हो गया, और अगर इसको भी इसमें शामिल करूं तो 10 की पावर माइनस का 3, टू बाई थ्री जो होता है, टू बाई थ्री होता है आपका पॉइंट सिक्स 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 के आसपास, इंटू कितना 10 की पावर, ये हो गया प्लस का 3। तो आप इसको लिख सकते हो अप्रोक्स कितना सिक्स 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 पॉइंट सिक्स, यानी इसका फोर्थ आंसर आपका सही जाएगा। ओके, हाँ जी, अब देखो क्वेश्चन, ये दो क्वेश्चन आपके बहुत बेहतरीन हैं। विमानों के टायर सुचालक रबड़ से बनाए जाते हैं, ठीक है साहब, बनाए जाते हैं, तो उसके क्या कारण रहे होते हैं उनको आप देखिएगा। पहला कह रहा है कि so that the charge accumulated on the aircraft in flight by rubbing the air can easily be transferred to ground on landing. बिल्कुल ठीक बात है, जब एरोप्लेन एयर में मूव करता है, चलता है, तो एयर की फ्रिक्शन से फ्रिक्शन इलेक्ट्रिसिटी डेवलप होती है और उससे उसकी सरफेस पे चार्ज आपका प्रोड्यूस हो जाता है ड्यू टू फ्रिक्शन। अब जैसे ही लैंड होता है तो उस दौरान क्या होता है कि पूरा का पूरा चार्ज उसके कंडक्टिंग होने के कारण अर्थ में ट्रांसफर हो जाता है और इस कारण से वहां किसी प्रकार की कोई भी हानि होने से बचा जा सकता है। ठीक इसी प्रकार से अगला एक पार्ट और है, जैसे अपन सिंपल घरों में देखते हैं, अपन इलेक्ट्रिक प्रेस यूज करते हैं तो अपन जानते हैं इलेक्ट्रिक प्रेस में 3 पिन सिस्टम होता है, ठीक है, क्योंकि वहां पर भी जब इलेक्ट्रिसिटी को अपन काम में लेते हैं, ऐसा ही मान लो कोई बड़ा हमारे पास एक अपरेटस होता है, उसके अंदर अंदर बहुत सारी प्रोसेस होती रहती हैं, उन बहुत सारी प्रोसेसेस के अंदर चार्ज आपका बनता रहता है। उस चार्ज को भी न्यूट्रलाइज करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसका भी कोई ना कोई उपाय तराशते हैं। तो वो भी यहाँ पर भी ऐसा, क्योंकि बड़ा एक एरोप्लेन है उसके अंदर तो सारे प्रकार की प्रोसेस चलती रहती है, ठीक है। तो क्या है इसमें देखो, so that the charge accumulated due to the operation of various electronic equipments, बिल्कुल साहब अंदर जो कई प्रकार के प्रोसेस चलते रहते हैं उनके कारण भी आवेश उत्पन्न होता है। उस आवेश को भी, क्योंकि देखो रबड़ से बनाया गया है, रबड़ एक आपका जो पार्ट है उससे, तो इसका भी होना चाहिए, ठीक है। तो सुचालक रबड़ से उसको अपन बनाते हैं तो अप्रोक्स है, पर ये थोड़ा सा एक कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है, इसमें लगभग चांसेस जाने के हैं, दोनों ही इसके आपके सही हैं, दोनों ही सही हैं, पर ज्यादा इसका सही मुझे लग रहा है फर्स्ट, इसमें थोड़ी सी कंट्रोवर्सी है, फिर भी एक बार अपन मान के चलते हैं इसका आंसर आपका थर्ड, ठीक है।
नमस्कार, CLC SIKAR के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। और CLC SIKAR NEET और JEE में उत्कृष्ट रिजल्ट देने के बाद अब NDA में कदम रखने जा रही है। तो आज के इस खास बेहद प्रोग्राम में मैं लक्ष्मण चौधरी और हाल ही में नेशनल DEFENCE ACADEMY के द्वारा आयोजित प्रतियोगी परीक्षा के पेपर कोड टू जो जनरल एबिलिटी टेस्ट, उसके क्वेश्चन नंबर 101 से लेकर 150 तक का हम हल करेंगे। और ये जो सवाल है वो मुख्य रूप से जियोग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटी और करंट अफेयर से ताल्लुक़ रखते हैं। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 101। पहला सवाल है कि भारतीय राजनीतिक विचारधारा का क्लासिकी ग्रंथ अर्थशास्त्र मुख्य रूप से किस पर केंद्रित है? तो इसके बारे में बात करें तो अर्थशास्त्र मुख्य रूप से अखंड भारत के महान राजा चंद्रगुप्त मौर्य के प्रधानमंत्री कौटिल्य के द्वारा लिखा गया। ये राज्य की शासन व्यवस्था को व्यक्त करता है और उसके साथ ही राज्य की राज्य कला और उसकी आर्थिक व्यवस्थाओं को भी उसमें उल्लेख किया गया है। तो इसका आंसर तीन सही होगा, यानी शासनकाल। तो अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है कि कब चरक संहिता अस्तित्व में आई? तो इसका आंसर होगा थर्ड टू सेकंड सेंचुरी में ये अस्तित्व में आई थी। तो इसका आंसर दो सही होगा। अगला सवाल है कि प्रारंभिक बौद्ध मूर्तिकारों ने बुद्ध को मानव रूप में नहीं दर्शाया। निम्नलिखित में से किन प्रतीकों के माध्यम से प्रारंभिक मूर्तिकारों ने बुद्ध की उपस्थिति को दर्शाया था? इसमें यह कहा गया है कि ऐसे कौन से प्रतीक है जिनमें उन्होंने ये दर्शा के भगवान बुद्ध के प्रति आस्था व्यक्त की गई थी। तो इसका आंसर चार होगा, रिक्तासन, चक्कर है, वृक्ष है और स्तूप। तो इसका आंसर चार से होगा। अगला सवाल है कि भारत की संसद मुख्य रूप से किस मॉडल पर आधारित है? तो भारत की संसद ब्रिटिश पार्लियामेंट के मॉडल पर आधारित है। तो इसका आंसर दो सही होगा। अगला सवाल है कि भारत के प्रधानमंत्री के रूप में इनमें से किसका कार्यकाल सबसे कम था? तो इसका आंसर चौधरी चरण सिंह सही होगा, क्योंकि अगर इसमें अटल बिहारी वाजपेयी का ऑप्शन होता तो थोड़ा संकट में डाल देता था। क्वेश्चन नंबर 106 है कि भारत की शीर्ष न्यायालय की आधिकारिकता के अधीन निम्नलिखित में से क्या नहीं आता? तो इसमें कॉलेजिएट अधिकारिता सही होगा, क्योंकि ये इसके अंतर्गत नहीं आएगा। बाकी आरंभिक है, अपीली है और एडवाइजरी आधिकारिकता इसके अंतर्गत आता है। तो इसका आंसर सी सही होगा। क्वेश्चन नंबर 107 है कि भारतीय मौसम विज्ञान के अनुसार निम्नलिखित में से वेस्टी परस्फोट या क्लाउड बर्स्ट की विशेषता निम्नलिखित में से क्या सही है? अगर मैं क्लाउड बर्स्ट के बारे में बात करूं तो इसका मतलब होता है कि बादल का फटना। फिलहाल आपने कई घटनाओं को देखा होगा, जैसे केदारनाथ में बादल फटा, कई घटना हुई, केरल में भी, और आप न्यूज़पेपर या समाचार पेपर में भी रोज़ इस इन घटनाओं को देखते रहते हैं। तो इसमें ये कहा गया है कि ऐसी कौन सी दो बातें हैं जो ए और बी है जो इसकी व्याख्या करता है।
पहला है कि सीमित भौगोलिक क्षेत्र में अल्प समयावधि में अत्यधिक वर्षण होता है, बिल्कुल सही है। इसमें यह कहा गया है कि एक सीमित भौगोलिक क्षेत्र है, उसमें बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती है। और ऑप्शन बी है कि ये सामान्यतः मानसून अवधि के दौरान होता है, ये आकस्मिक बाढ़ और भूस्खलन को प्रेरित करता है। आपको जब पता होगा, जब कम समय में जब सामान्य से अधिक और बहुत अत्यधिक बारिश होगी तो ये आकस्मिक बाढ़ का रूप तो लेगा ही लेगा, उसमें उसके द्वारा बहुत सारी प्राकृतिक आपदाओं को भी जन्म देगा। तो इसका आंसर दोनों सही है, तो इसका आंसर तीन सही होगा। अगला सवाल है कि पृथ्वी की आकृति और आमाप पर होने वाली एक सामूहिक चर्चा में तीन विद्यार्थियों को निम्नलिखित विचार व्यक्त किए गए हैं। तो अगर इसके बारे में बात करूं तो ये एक अगर आप क्वेश्चन या सवाल आपको अगर कंफ्यूजन में डालें तो इन विद्यार्थियों की जगह आप कथन को रख के पढ़ सकते हैं कि कथन पहला है कि पृथ्वी की आकृति मूलतः चपटा या गोलाब है। कथन दो है कि पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास विषुवतीय व्यास से अधिक है। कथन तीन है कि विषुवतीय क्षेत्र में विद्यमान उभार पृथ्वी के परिक्रमण के कारण होता है। तो इसमें मैं आपको बता दूं कि पहला जो विद्यार्थी है या पहला कथन ए है, जो पृथ्वी की आकृति मूलतः चपटी आकार या चपटी या गोलाब आकार की है, बिल्कुल सही है। ऑप्शन बी है कि पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास विषुवतीय व्यास से अधिक कभी नहीं होता, ये रॉन्ग, रॉन्ग स्टेटमेंट है। और स्टूडेंट तीन है या कथन तीन कह रहा है कि विषुवतीय क्षेत्र में विद्यमान जो उभार है वो पृथ्वी के परिक्रमण के कारण होता है। ये परिक्रमण के कारण नहीं, ये घूर्णन के कारण होता है, क्योंकि परिक्रमण का मतलब होता है कि सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाना, तो उसकी वजह से नहीं होता, ये पृथ्वी के घूर्णन की वजह से होता है जो अपने अक्ष पर घूमती है। तो इसका करेक्ट आंसर ए पहला सही होगा। देखिए चलते हैं अगला क्वेश्चन 109 नंबर। इसमें है कि आप समाचार देखते समय आप किसी स्थान के बारे में सुनते हैं जिसके बारे में आपने पहले कभी नहीं देखा या सुना होगा। आप उस स्थान के बारे में और अधिक जानना चाहते हैं तो आप उसे मानचित्र पर ढूंढना चाहते हैं। आपको निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होगी ताकि आप मानचित्र पर उस स्थान का पता लगा सकें। तो देखिए इसका आंसर चार सही होगा। अगर उस स्थान के अक्षांश, देशांतर, उस स्थान की उच्चता के बारे में अगर आप देखें तो उस स्थान की आपको मानचित्र में सही पता लग जाएगा। तो इसका आंसर चार सही होगा।
अगला क्वेश्चन है, which of the following statements with respect to global positioning system is not correct? Correct. तो जीपीएस उसके बारे में कौन सा स्टेटमेंट आपका सही नहीं है? तो ये कह रहा है ये पृथ्वी की परिक्रमा कर रहे उपग्रहों के नेटवर्क पर आधारित है, बिल्कुल ठीक है साहब। It is based on the system of triangulation, ये त्रिकोणीय पद्धति पर आधारित है, बिल्कुल पूरी अर्थ पे एक साथ आपको पोजिशनिंग देखनी है तो कम से कम तीन आपको सैटेलाइट चाहिए होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। GPS receives provide location in terms of latitude, longitude and altitude, बिल्कुल ये भी ठीक है, लोकेशन को बताते हैं, परंतु it provides information exclusively, exclusively for military operations. इसका जो उपयोग है लोकेशन का एक सैन्य अभियानों में सूचना प्रदान करने के लिए उपयोग में नहीं लिया जाता है, इसलिए इसका सही आंसर आपका है फोर्थ। ठीक है साहब, तो इसी के साथ जो लगभग आपके 15 के करीब क्वेश्चन थे फिजिक्स के, जिनको आपने चेक किया, और आप अनुमान लगाइएगा जो बच्चा NEET और JEE की तैयारी करता है, ठीक है, वो बच्चा तो आसानी से इन क्वेश्चन को कर सकता है, तो उनको भी फॉर्म्स भरने चाहिए इसके। बात समझ रहे हैं, जो बच्चा NEET JEE की तैयारी करता है तो वो भी कम से कम एग्जाम तो देना, तो इसका भी बहुत एक आसान सा काम है। चलो, तो इसी के साथ अपन ये SOLUTION समाप्त करते हैं। ओके, thank you, जय CLC.
निम्नलिखित में से कौन सा भारत का संवैधानिक आयोग नहीं है इनमें से? तो पहला है देखिए आप एससी यानी राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, दूसरा है एसटी यानी राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग, तीसरा है ओबीसी यानी राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग और चौथा है कि राष्ट्रीय महिला आयोग। तो इसमें राष्ट्रीय महिला आयोग नहीं होगा क्योंकि राष्ट्रीय महिला आयोग की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में की गई थी महिलाओं की सुरक्षा के लिए। तो इसमें ये आर्टिकल 338 है, उसके बाद 338 ए लिया गया, वो राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग है और राष्ट्रीय पिछड़ा आयोग वर्ग 338 बी के अंतर्गत है। तो इसका आंसर चार सही होगा। सवाल नंबर 112 है कि प्राचीन भारत में किस चीनी यात्री ने मध्य भारत की यात्रा के अभिलेख नामक दैनिकी, इन्होंने नामक दैनिकी डायरी में लिखी थी? तो ये फेनसांग था, इसका आंसर दो सही होगा। क्वेश्चन नंबर 113 है, वर्ष 2019 में हुए भारत के संसद के निचले सदन के चुनाव से किसका गठन हुआ था? ये पूछ रहा है कि 2019 में जो लोकसभा, निचली ऊपरी सदन राज्यसभा है और निचली सदन लोकसभा, इसमें कहा गया कि लोकसभा 2019 में जो चुनाव हुए थे वो कौन सी लोकसभा थी? तो इसमें आपको बता दें कि ये एक सत्रहवीं लोकसभा थी। अगर क्वेश्चन ऐसे भी आता कि 2024 में, 2000 अगर चौबीस के बारे में अगर आप बात करें तो ये 18वीं लोकसभा होगी। सवाल नंबर 114, पंचायती राज संस्था मुख्य रूप से किस प्रकार आधारित है? तो पंचायती जो राज व्यवस्था है वो सेल्फ गवर्नमेंट है, यानी स्वशासन, स्वशासन पर आधारित है। तो इसका आंसर दो सही होगा।
सवाल नंबर 115 है कि अमेरिका की स्वतंत्रता की घोषणा में निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार का उल्लेख किया गया है? तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं। पहला है प्राण, बिल्कुल सही है। दूसरा है लिबर्टी, बिल्कुल सही है। तीसरा है सुख खुशहाली का अनुसरण, बिल्कुल सही है। और ये जो बंधुता है ये फ्रांस की संविधान से लिया गया है, इसलिए इसका आंसर ये तीनों सही होंगे इसमें वन टू थ्री। और ये जो बंधुता है ये फ्रांस की संविधान से लिया गया है। अगला सवाल है, इनमें से किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने लोकतंत्र को जनता का, जनता के लिए और जनता के द्वारा शासन कहा था? तो इसका सही आंसर अब्राहिम लिंकन होगा। अब्राहिम लिंकन साहब ने ये कहा था कि जनता, जो भी लोकतंत्र है वो ज-, जनता का, जनता के लिए और जनता के द्वारा है। तो इसका आंसर ये सही होगा। क्वेश्चन नंबर 117 है कि पृथ्वी ग्रह की परिक्रमा की गति से पृथ्वीवासी अनभिज्ञ रहते हैं, क्योंकि इसमें यह कहा गया है कि जो पृथ्वी परिक्रमा करती है उसको हमें पृथ्वी पर रहने वाले किसी जीव को महसूस नहीं होता। तो उनके तीन में से ऐसे कौन से कारण हैं जिसे हमें पता नहीं लगता कि पृथ्वी परिक्रमा कर रही है? तो पहला है कि भूपृष्ठ पर प्रत्येक स्थान के लिए कोणीय वेग स्थिर होता है, बिल्कुल सही बात है। दूसरा है कि पृथ्वी के साथ वायुमंडल परिक्रमा करता है, बिल्कुल करेक्ट है। तीसरा है कि निकट की ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो या तो स्थिर है अथवा पृथ्वी की गति से भिन्न गति पर गतिमान है, बिल्कुल ये करेक्ट है। इसके तीन ऑप्शन सही होंगे, तो इसका आंसर डी जाएगा। अगला है 118, ये कह रहा है कि पहाड़ी क्षेत्र में यात्रा के दौरान, अगर आप पहाड़ी क्षेत्र में यात्रा कर रहे हैं तो आपको एक विशालकाय गुलाश्म दिखता है, यानी कोई बड़ा पत्थर दिखता है जो भारी बारिश या वर्षा के कारण अलग हो गया है और पहाड़ से नीचे गिर रहा है। तो इन तीनों में से ऐसी कौन सी प्रक्रिया होगी जिसके परिणाम ऐसा हुआ होगा? तो देखिए, पहला है कि वरदसरण यानी मास वेस्टिंग, ये ग्रेविटी के कारण होता है, इसलिए पहला नहीं होगा। दूसरा है अपरदन, जरूर उसमें अपरदन हुआ होगा और अपसेन, अपसेन यानी वेदरिंग हुआ होगा उस वजह से। तो इसका आंसर इसमें ये करेक्ट आंसर है, मतलब तो इसका बी और सी होगा, इसका तीन सही है। और क्वेश्चन नंबर 119 है कि भूस्खलन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? इसमें कहा गया है कि जब भूस्खलन होता है तो निम्नलिखित में से ये तीन कथन दिए गए हैं, इनमें से कौन सा बिल्कुल सही है? तो पहला है कि ये वर्षा के दौरान केवल हल्की ढलान पर घटित होता है।
तो इसमें बता दूं कि वर्षा के दौरान केवल, ये देखो कहीं न कहीं ऐसे क्वेश्चन देते हैं जिसमें अगर केवल आए तो ये एक शंका पैदा करता है, इसलिए ये पहला स्टेटमेंट रॉन्ग होगा। और दूसरा है कि ये सामान्यतः प्रचुर मृत्तिका वाली मृदा या क्ले रिच साइल में घटित होते हैं, बिल्कुल सही है। और भूकंप से भूस्खलन प्रेरित बिल्कुल होते हैं हमेशा, जहाँ भी भूकंप आते हैं थोड़े हाई रिएक्टर के तो वहाँ बिल्कुल भूस्खलन प्रेरित होते हैं, या तो इसका आंसर बी और सी सही होगा, तो इसका तीन है। क्वेश्चन नंबर 120 है, एक भौगोलिक परिघटना के बारे में निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। इसमें एक आ गया है, एक भौगोलिक परिघटना हो रही है, उनमें से ये तीन विशेषता दी गई है, इन पे हमें विचार करके सही कौन सा है। पहला ये कहा गया है कि अति प्रवण पर्वत की ढाल, हिम और बर्फ की तेज धारा का गर्जन के साथ गिरना। इसमें यह कहा गया है कि हिम और बर्फ के बारे में बात की गई है। दूसरा ये है कि स्की करने वाले और पर्वतरोहियों के लिए ये जोखिमपूर्ण है, बिल्कुल सही है। इसमें यह है कि इसमें मिश्रित रूप से पदार्थों का गिरना, लुढ़कना, फिसलना और बहना शामिल है। तो इसमें आप देखिए तो इसका ये जो तीनों ये जो ऑप्शन दिए गए इनकी जो भी परिघटना मेल खाती है वो हिमघाव से या एलेवॉन से, इसका आंसर दो सही होगा। क्वेश्चन नंबर 121 है कि भारत, भारत में पाश्चात्य शिक्षा का वास्तविक रूप से प्रारंभ कब से माना जाता है? तो भारतीय जो पाश्चात्य शिक्षा है उसका वास्तविक रूप से जो प्रारंभ है वो 1835 से माना जाता है। ये इस पर जब ब्रिटे-, ब्रिटेन से मैकाले आया था, एक घड़ी साज के रूप में आया था, उसने बाद में यहाँ आके उन्होंने भारतीय शिक्षा पर काम किया था, तो इसका आंसर चार सही होगा। क्वेश्चन नंबर 122 है कि औद्योगिक क्रांति पद का प्रयोग सर्वप्रथम किसके द्वारा किया गया? तो अर्नोल्ड टॉयनबी के द्वारा सबसे पहले औद्योगिक क्रांति पद का प्रयोग किया गया था, तो इसका आंसर तीन सही होगा। क्वेश्चन नंबर 123 है कि खुदाई खिदमतगार यानी ईश्वर के सेवक का गठन किसने किया था? तो ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, हिस्ट्री या इतिहास से आया है, तो इसका आंसर दो सही होगा, खान अब्दुल गफार खान, जिन्हें सीमांत गांधी के रूप में या गांधी के नाम से जाना जाता था। इसका आंसर दो सही होगा। सवाल नंबर 124 है कि 1927 का महाड़ सत्याग्रह किसके द्वारा आयोजित किया गया? तो इसका सिंपल आंसर आपको पता होगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब थे, जो भी एक खुद महार जाति से संबंध रखते थे, इसलिए उन्होंने महाड़ सत्याग्रह उनके द्वारा आयोजित किया गया। तो इसका आंसर ये होगा। क्वेश्चन नंबर 125 है कि सत्य शोधक समाज या सत्य की खोज करने वाली समाज की स्थापना किसने की थी? तो इसका आंसर ज्योतिबा फुले होगा। और आज मैं बता दूं, आज ज्योतिबा फुले की जयंती है। इन्होंने महिलाओं पर और दलित जातियों के उत्थान पर काम किया था, इसलिए इसका आंसर दो सही होगा। क्वेश्चन नंबर 126 है कि तेरहवीं शताब्दी का ग्रंथ लेखा पद्धति हमें निम्नलिखित में से किस विषय पर जानकारी देता है? तो इसका सीधा आंसर है कि तेरहवीं शताब्दी में जो ग्रंथ लिखे गए थे वो हमेशा विधिक दस्तावेज के नाम से जाने जाते हैं या इस विषय की जानकारी देते हैं, तो इसका आंसर तीन सही होगा। अब क्वेश्चन नंबर है 127 कि इनक्रुमा उन पांच नेताओं में से एक थे जो गुट निरपेक्ष आंदोलन के केंद्र में थे, वे अफ्रीका के किस देश के नेता थे? तो मैं बता दूं कि ये इनक्रुमा थे जो घाना देश के थे, तो इसका आंसर डी सही होगा, जिसमें अपने भारत भी शामिल है, उस वक्त जवाहरलाल नेहरू साहब भी थे। अगला है कि स्वतंत्र भारत में योजना बनाने का विचार कहाँ से किया गया? तो जो स्वतंत्र भारत है उसमें जो योजना बनाने का जो विचार है बॉम्बे प्लान से किया गया। बॉम्बे प्लान ये है कि भारत की इकोनॉमी का ग्रोथ किस तरीके से बढ़ाया गया या भारत की जो आर्थिक व्यवस्था है उसको, उसका उत्थान किस तरीके से किया जाए, तो इसका पहला आंसर सही होगा। अगला सवाल है, निसर्ग, गति, निवार और ताउते और यास किन के नाम है? अगर आपको बाकी पता ना हो तो ताउते आपको जरूर पता होगा, ये कोरोना के टाइम में आया था, जो बंगाल की खाड़ी से इसकी उत्पत्ति हुई थी और ये इधर गुजरात के साइड अरब सागर से टकराकर वापस मुड़ा था। तो इसका आंसर चार से होगा, ये एक साइक्लोन्स है या चक्रवात का एक रूप है। अगला सवाल है, ये करंट अफेयर से आया गया है, हाल ही में हाईलाइट था कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य संघ राज्य क्षेत्र भारतीय रेल नेटवर्क के साथ 2021 में जुड़ा था। तो ये बता दूं कि मणिपुर एक ऐसा राज्य था जो 2021 में संघ राज्य क्षेत्र जो भारतीय रेल नेटवर्क से सबसे पहले जुड़ा है, अभी जुड़ा है जो 2021 में। ये करंट अफेयर का मामला है। क्वेश्चन नंबर 131 है कि उत्तराखंड के जंगल, हिमाचल प्रदेश में कुल्लू घाटी, नागालैंड, मणिपुर में जो जुकू घाटी है, निम्नलिखित में से किस कारण से खबरों में थी? ये भी एक करंट अफेयर का सवाल है। अगर आप देखें उत्तराखंड के जंगल अभी हाईलाइट में थे, हिमाचल में कुल्लू घाटी, नागालैंड, मणिपुर में जो जंगल है तो उनमें हमेशा आग की घटनाएं देखी गई है। और सबसे बड़ी बात है इसका आंसर ये होगा दावानल फॉरेस्ट फायर, यानी फॉरेस्ट फायर होगा, आग की वजह से ये काफ़ी हाईलाइट में थे, इन वनों में आग लगती रहती है। क्वेश्चन नंबर 132 है कि भारत में राज्यों और संघ राज्य क्षेत्र की कुल संख्या के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो ये बहुत सिंपल सवाल है, पांचवी छठी या सातवीं का बच्चा भी इसको बता देगा। तो इसका आंसर है कि अट्ठाईस राज्य हैं और आठ संघ राज्य क्षेत्र हैं, तो इसका पहला सही है। क्वेश्चन नंबर 133 है कि हिम सनो या सहिम वष्टि या ओला निम्नलिखित में किसके रूप है? उसमें यह कहा गया कि स्नोफॉल सामान्यतः हिमाचल में होती रहती है, जब बर्फ की बहुत द्रव्यदार जो है वो बारिश के टाइम धीमी धीमी आंच से गिरती रहती है। दूसरा है कि ओले का गिरना ये मुख्य रूप से एक वर्षा का कारण है, वर्षा का रूप है, ना तो ये ट्रांसपिरेशन है, ना ही संघनन है कंडेंसेशन, ना ही इवेपोरेशन यानी वाष्पीकरण का रूप है। ये बारिश है, वर्षण है, पहला सही होगा इसका। अगला सवाल है एक सौ सैंतीस, तप्त उष्णकटिबंधीय मरुस्थल क्षेत्रों में अपसरण के सर्वाधिक व्याप्त रूप की संभावना निम्नलिखित में से किसकी है? तो ये देखिए, जो तप्त उष्णकटिबंधीय मरुस्थल जो क्षेत्र है उसमें अगर अपसरण की सर्वाधिक व्याप्त अगर संभावना है तो मैकेनिकल या यांत्रिक रूप में होती है, तो इसका पहला सही है। क्वेश्चन नंबर 135 है कि निम्नलिखित शहरों में से किसे सर्वप्रथम मेगा सिटी का दर्जा प्राप्त हुआ था? तो इसमें देखिए मेगा सिटी का जो दर्जा है दो सिटियों को दिया गया था, न्यूयॉर्क और टोक्यो। तो इसमें टोक्यो है नहीं, तो आपके लिए बिल्कुल आसानी है कि न्यूयॉर्क आप टिक करेंगे तो इसका तीन सही होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ छत्तीस है, भारत में कठोर एवं स्थिर उत्थित भूमि, अनाच्छादित शैल और कगारों की श्रृंखला निम्नलिखित में से किसकी विशेषताएं हैं? ये आपको बताना है। तो देखिए कठोर और स्थिर उत्थित भूमि और कंगारों की जो श्रृंखला है वो मुख्य रूप से प्रायद्वीपीय पठार का विशेषता है, प्रायद्वीपीय पठार में ये पाई जाती है, तो इसका आंसर दो सही होगा। अगला सवाल है कि एक व्यक्ति ने भारत के किसी क्षेत्र का दौरा किया, वहां उसे खैर, नीम, खेजड़ी और पलाश के पेड़ मिले, तो उन्होंने निम्नलिखित में से किस क्षेत्र का दौरा किया होगा? तो जरूर उन्हें अगर खेजड़ी, नीम और पलाश, खैर जैसे ये अगर वृक्ष मिलते हैं तो इसमें आपको पता ही होगा मरुस्थल क्षेत्र होगा, तो इसका आंसर डी सही होगा, क्योंकि सुंदरवन, गारो पहाड़ और मालाबार तट तो बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि सुंदरवन में तो मैंग्रोव वृक्ष पाए जाते हैं। अगर मैंग्रोव का नाम होता तो आप सुंदरवन डेल्टा टिक लगा सकते थे। क्वेश्चन नंबर 138, इसमें यह कहा गया है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। दो कथन दिए गए हैं, इनमें से देखना है आपको सही कौन से हैं। तो पहला है कि सेल अधिक समय तक अपने मूल रूप में नहीं रहती और रूपांतरित होती रहती है, बिल्कुल सही है। इसमें वेदरिंग होती रहती है, अपरदन होता रहता है और सेल अपने मूल रूप में नहीं होकर समय के अनुसार बदलती रहती है। अगला है कि अपसरण, अपरदन और कायांतर के कारण सेलों का रूपांतरण होता है, बिल्कुल सही है। ये जब सेल का रूपांतरण होता है, एक रूप से दूसरे रूप में बदलती है, तो इसमें अपसरण, अपरदन और कायांतर बिल्कुल होगा। तो इसके आंसर दोनों सही है, बहुत वन और टू। अगला है कि अपसरण, वरसरण, अपरदन और परिवहन निम्नलिखित में से किसके सूचक है? तो इसमें मैं आपको बता दूं, ये अनासाधन, डिन्यूशन, ये इसके पार्ट है डिन्यूडेशन के, जो अनासाधन, इसमें क्या होगा, अपसरण होगा, वरसरण, अपरदन और परिवहन, सारे प्रक्रिया हो गई। ये जियोग्राफी का सवाल है। क्वेश्चन नंबर 140 है, यदि आप मोरेन, एस्कर और आउट वॉश प्लेन मैदान देखना चाहते हो तो निम्नलिखित में से किस संघ राज्य क्षेत्र की यात्रा आपको करनी होगी? तो देखिए, एस्कर बर्फ से संबंध रखता है, आउटवॉश प्लेन ये भी आप देखें तो ये भी बर्फ से, तो इसका लद्दाख होगा। और लद्दाख आपको पता है एक बर्फीले रेगिस्तान के रूप में, ये भी एक मरुस्थल का उदाहरण है जो बर्फीला है। सवाल नंबर 141 है, हाल ही में प्रसिद्ध कथक नर्तक पंडित बिरजू महाराज का निधन हो गया था। ये करंट अफेयर का सवाल है, अभी काफी न्यूज़पेपर में हाईलाइट रहा था। इन्हें फिलहाल पद्म विभूषण से नवाजा गया, इनको सम्मानित किया गया। तो निम्नलिखित में किस कथक घराने से ये संबंध रखते हैं? तो इनका लखनऊ घराना था। सवाल नंबर 142 है कि भारत सबसे पहले किसे ब्रह्मोस मिसाइल का निर्यात करेगा? जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो भारत और रूस के सहयोग से बनाई गई है। इसका नाम दो नदियों के नाम पे दिया गया है, भारत का ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मास्को नदी के नाम पर इस मिसाइल का नाम ब्रह्मोस दिया गया। और फिलहाल ये भारत बहुत उत्सुक है निर्यात करने के लिए फिलीपींस के साथ। तो ये काफ़ी न्यूज़पेपर में हाईलाइट था, करंट अफेयर का सवाल है, तो इसका आंसर दो सही होगा। सवाल नंबर 143 है कि इनमें से कौन भारत के उच्चतम न्यायालय के द्वारा नियुक्त समिति का अध्यक्ष है जो उन परिस्थितियों की जांच करेगा जिनके कारण हाल ही में प्रधानमंत्री का काफिला पंजाब में एक फ्लाईओवर में कई मिनटों तक फंसा रहा। हाल ही में न्यूज़ पेपर में आपने देखा होगा, काफी हाईलाइट वायरल वीडियो भी था इसका। तो इसमें कहा गया प्रधानमंत्री का काफिला पंजाब के किसी चुनाव को या चुनाव की रैली को संबोधित करने जा रहे थे, तो उनका जो काफिला एक फ्लाईओवर पर काफ़ी मिनटों तक फंसा रहा। तो उसमें अंतर्राष्ट्रीय सीमा नज़दीक होने के कारण प्रधानमंत्री की सुरक्षा में सबसे बड़ी चूक बताई जाती है। इसलिए जो इस समिति बनाई गई है उसके जो अध्यक्ष है न्यायमूर्ति इंदु मल्होत्रा को अध्यक्ष बनाया गया है। तो इसका पहला सही होगा। सवाल नंबर एक सौ चौवालीस, इसमें यह कहा गया है इनमें से किसने अपने कैरियर के अंतिम गेंद में एक विकेट लेकर टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लिया है। तो ये भी करंट अफेयर या न्यूज़ पेपर का सवाल है, तो इसका आंसर होगा रॉस टेलर। क्वेश्चन नंबर 145 है, हाल ही में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो के दसवें अध्यक्ष के रूप में इनमें से किसकी नियुक्ति की गई? मैं आपको बता दूं कि चंद्रयान टू जो अभी लॉन्च हुआ था वो किसी वजह से लैंडिंग सही तरीके से नहीं होने की वजह से विफल हो गया था। तो उसके नौवें अध्यक्ष के सिवन साहब थे, उसका आपने एक इमोशनल वीडियो भी देखा होगा, जब वो विफल हुआ तो प्रधानमंत्री से वो गले लगकर किस प्रकार रो रहे थे, भावुक हो गए थे। तो उसके बाद वो नौवें अध्यक्ष थे और दसवें अध्यक्ष एस सोमनाथ को बनाया गया है। एस सोमनाथ ने भी कई इसरो में बड़े प्रोजेक्ट पर इनका योगदान रहा है, तो इसका आंसर चार सही होगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस है, वन सर्वेक्षण रिपोर्ट 2021 के अनुसार क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य का सर्वाधिक वन आवरण है? तो इसमें आप देखेंगे कि अरुणाचल प्रदेश का सबसे अधिक वन आवरण है। और अगर इसमें ये पूछा जाता कि हाल ही 2021 में सर्वाधिक वन वृद्धि कहाँ हुई तो वो ओडिशा सही जाता, मगर इसमें ये कहा गया किस राज्य में, राज्य का पूछा किस राज्य में सर्वाधिक वन है, ना कि वन की वृद्धि का पूछा है, तो इसमें आंसर तीन सही होगा, अरुणाचल प्रदेश। सवाल नंबर एक सौ सैंतालीस है, इनमें से कौन माल और सेवा कर परिषद के अध्यक्ष यानी जीएसटी के बारे में पूछा गया। 2016 के अंदर 101वां संविधान जब संशोधन करके पारित किया गया तो उसके बाद 2017 में 1 जुलाई को 1 जुलाई 2017 को जीएसटी लागू किया गया। तो उस जो जीएसटी है उसके जो परिषद है उसके अध्यक्ष केंद्रीय वित्त मंत्री होते हैं, तो इसका आंसर दो सही होगा। क्वेश्चन नंबर 148 है, 148 कि अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ आईयूसीएन ने हाल ही में लाल चंदन वृक्ष को किस श्रेणी में श्रेणीकृत किया गया है? तो देखिए जो चंदन वृक्ष लाल चंदन के बारे में बात करें तो अभी हाल ही में एक मूवी आई थी पुष्पा, वो काफ़ी वायरल थी, तो उस वजह से ये सवाल आया, ये भी करंट अफेयर की तरह मान सकते हैं आप। तो इसको लाल चंदन वृक्ष को 2018 में संकटासन नियर थ्रेटेंड श्रेणी में रखा गया था। ये 2018 की बात है। अब फिलहाल इसको संकटग्रस्त या एंडेंजर्ड में रखा गया है, तो इसका आंसर दो सही होगा। अगला सवाल है 149, भारत सरकार ने किस तिथि को वीर बाल दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? तो इसका आंसर 26 दिसंबर होगा। वीर बाल दिवस में बता दूं कि सिखों के जो गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, उनके बेटे की याद में वीर बाल दिवस को मनाया जाता है। हाल ही में यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इस दिवस को मनाया था बड़े धूमधाम से, उनकी वीरता को याद किया था और इन्हें बाल साहिबजादा के नाम से इन्होंने उपाधि दी थी। तो इसका आंसर तीन सही होगा। सवाल नंबर 150 है कि निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने 14 जनवरी 2022 को वैश्विक सूर्य नमस्कार प्रदर्शन कार्यक्रम का आयोजन किया? तो इसमें आयुष मंत्रालय के द्वारा ये प्रोग्राम किया गया, तो इसका आंसर दो सही होगा, द मिनिस्ट्री ऑफ आयुष। इसके साथ ही ये जियोग्राफी, हिस्ट्री, करंट अफेयर और पॉलिटी के सवाल 101 से लेकर 150 तक समाप्त होते हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात मैं बता दूं कि CLC Sikar, NEET और JEE में उत्कृष्ट रिजल्ट देने के बाद अब NDA में विधिवत रूप से कदम रखने जा रही है। काफ़ी भारी डिमांड के मायने को देखते हुए। और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि हिंदुस्तान की सबसे सर्वश्रेष्ठ फैकल्टी के द्वारा ये NDA के कोर्स का शुभारंभ किया गया है। तो अगर कोई भी आप इच्छुक है तो बिल्कुल आपका स्वागत है हमारे इस NDA के कोर्स में। CLC परिवार आप सभी का स्वागत करता है। धन्यवाद।